क्लासिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर, फिजिकल प्रॉपर्टीज की। NCERT बेटा ऑर्गेनिक की पढ़नी है। Haloalkanes, fluorine, chlorine, bromine, iodine, CCl4, carbon tetrachloride etcetera. तो जेमिनल में क्या होता है आपका? विसिनल होता है। थाइलिडीन क्लोराइड। ग्रिग्नार्ड बना सकते हैं क्योंकि ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है जो पूछा जाता है। बस साइंटिस्ट यही खेलते रहते हैं ना, नाम अलग। माइंड मैप वाले नोट्स को रिवाइज करें, खुद के बनाए हुए नोट्स को रिवाइज करो, NCERT पढ़ो। हेलो, हाय, नमस्ते। My name is Ashima Gupta and today we are going to start the very first chapter of organic chemistry, that is haloalkanes and haloarenes. So आज की क्लास में बेटा हम haloalkanes and haloarenes का माइंड मैप करेंगे। सो माइंड मैप का मतलब है कि quick revision in a crisp way, but सारी इंपॉर्टेंट और सारी ही चीजें चैप्टर की कवर करी जाएंगी, पर एक अलग तरीके से, है ना। You will also be surprised कि मैम ने कैसे इतने बढ़िया तरीके से पूरा चैप्टर करा दिया और पता भी नहीं चला। सो, बेटा आज जो हम टॉपिक करेंगे ऑफ कोर्स वो पूरा ही चैप्टर है, पूरे चैप्टर का ही माइंड मैप है। तो very first topic we are going to do is classification, nomenclature. Then we'll do MOP. MOP का मतलब है methods of preparation of haloalkanes and haloarenes. तो मैं हर चैप्टर में एमओपी का मतलब अब समझ जाना, मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन। फिर हम बात करेंगे बेटा फिजिकल प्रॉपर्टीज की, then we'll talk about the chemical properties और लास्ट में डिस्कस करेंगे पॉलीहैलोजन कंपाउंड्स, ठीक है। सो स्टार्ट कर रहे हैं organic chemistry, बट मैं organic chemistry का माइंड मैप स्टार्ट करने से पहले थोड़ी सी टिप्स आपको यही देना चाहूंगी कि बेटा organic chemistry जिसको समझ आ जाए उसके लिए बहुत आसान है, है ना। और समझ तुम सबको आ जाएगी, सबको समझ सबको आ जाता है। organic chemistry में बस खेल इस चीज का है कि आप कितना रिवीजन करते हो, क्योंकि अगर आप कुछ टाइम के लिए भी बेटा रिवीजन छोड़ दोगे ना, चीजें गायब होना स्टार्ट हो जाती है। ये मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से कह रही हूँ। तो please it's a humble request. वैसे भी आपको पता है कि board exams में पांच चैप्टर ऑर्गेनिक के हैं। cbse board exams में अगर दस चैप्टर टोटल आ रहे हैं chemistry में, तो बेटा उसमें से पांच चैप्टर ऑर्गेनिक का है, है ना। फिफ्टी परसेंट सिलेबस आपका ऑर्गेनिक का है। सो उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए क्या करना है, आपको अपने नोट्स थॉरली रिवाइज करने हैं, बार बार रिवाइज करने हैं। ये मत सोचना एक चैप्टर एक बार कर लिया जी बहुत है, नहीं, आपको बेटा बार बार रिवीजन करनी है अपनी नोट्स की, क्योंकि यहाँ पर नेम्ड रिएक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है और हर चैप्टर एक दूसरे से कहीं ना कहीं कनेक्टेड होता है, रिएक्शंस कहीं ना कहीं कनेक्टेड होते हैं, कन्वर्जन्स में काम आती हैं चीजें। सो प्लीज मेक श्योर कि आप अपने नोट्स बार बार रिवाइज करें। NCERT बेटा ऑर्गेनिक की पढ़नी है, NCERT का एक भी क्वेश्चन आपको नहीं छोड़ना है, चाहे वो एग्जाम्पल हो, चाहे इनटेक्स्ट क्वेश्चन हो, चाहे NCERT की बैक एक्सरसाइज हो। और कन्वर्जन के क्वेश्चन तो खासकर बेटा आपको NCERT बैक एक्सरसाइज का पूरी तरह सॉल्व करना है, क्योंकि NCERT में अच्छा खासा कन्वर्जन के क्वेश्चंस दे रखे हैं। आप इतना भी करोगे It's more than sufficient, है ना। बाकी NCERT एग्जाम्पल प्रैक्टिस करें आप, है ना, जो बोर्ड का सैंपल पेपर है उसको सॉल्व करें, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करें, आपको खुद आइडिया लगने लग जाता है कि कहाँ से बार-बार क्वेश्चन रिपीटेडली पूछा जा रहा है। तो बस यही छोटी सी टिप्पणी देनी थी तुम लोगों को। सो अब चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं। सो अगर हम बेटा इंट्रोडक्शन की बात करें तो हमारा चैप्टर का नाम ही क्या कह रहा है, the very name suggest haloalkanes and haloarenes. Haloalkanes और haloarenes में अगर हम देखें बेटा, haloalkanes दो वर्ड से बना है, हैलो और एल्केन्स। अब ये हैलो, हैलो क्या है हमारा? सो haloalkanes में बेटा दो वर्ड्स क्या हैं आपके, हैलोजन प्लस एल्केन। और ऐसे ही haloarenes भी बेटा दो वर्ड्स से बना हुआ है, हैलोजन प्लस अरीन्स, ठीक है। सो अगर हम haloalkanes की बात करें तो haloalkanes बेसिकली क्या होते हैं बेटा, जो एल्केन्स होते हैं, जो एल्केन्स होते हैं जिनका जनरल फॉर्मूला है C N H two N plus two. जब एल्केन्स की हाइड्रोजन एक या एक से ज्यादा भी हो सकती है, हाइड्रोजन को रिप्लेस करा जाए बेटा हैलोजन से, ठीक है। When one or more than one hydrogen of alkane is replaced by halogen, तो मैं यहां पर एक हाइड्रोजन हटा रही हूं तो C N H two N plus two से क्या हो जाएगा बेटा, प्लस वन, क्योंकि एक हाइड्रोजन कम हुई और हैलोजन आ गया एक्स। हैलोजन क्या होते हैं हमारे पीरियोडिक टेबल में ग्रुप नंबर 17 के एलिमेंट्स को हैलोजन बुलाया जाता है। हैलोजन का मतलब होता है सॉल्ट फॉर्मिंग, जो आपके ज्यादातर सॉल्ट बनाते हैं। ग्रुप 17 यानी हैलोजन्स में कौन-कौन आता है बेटा, fluorine, chlorine, bromine, iodine. Astatine भी होता है ग्रुप 17 में ही, पर वो रेडियो एक्टिव होता है। तो हम मेनली चार ही पढ़ते हैं, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ठीक है। तो ये जो रिजल्टिंग कंपाउंड है, जब आपने एल्केन की एक या एक से ज्यादा हाइड्रोजन को रिप्लेस करके बनाया, इस कंपाउंड को हम क्या बुलाते हैं, haloalkanes, और they are commonly also called as alkyl halides. क्या बुलाया जाता है बेटा, एल्काइल हेलाइड्स। अब अगर मैं haloarenes की बात करूं तो haloarenes में हम क्या करते हैं, जो अरीन्स होती हैं, जो एरोमेटिक कंपाउंड्स होते हैं, जैसे कि बेंजीन। अब बेंजीन में बेटा कार्बन, हर कार्बन पर एक एक हाइड्रोजन है, सी सिक्स एच सिक्स, ठीक है। तो अगर बेंजीन की एक या एक से ज्यादा, अभी हम एक ही रिप्लेस कर रहे हैं, एक हाइड्रोजन हटकर अगर हैलोजन आया एक्स, है ना, हम हैलोजन को एक्स से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो जो रिजल्टिंग कंपाउंड आपको मिलता है, तो जो रिजल्टिंग कंपाउंड मिलता है बेटा, इसको हम क्या बुलाते हैं, haloarenes, और they are called as aryl halides, है ना। बहुत लोग इस चैप्टर को haloalkanes and haloarenes को alkyl halide and aryl halides भी बुलाते हैं, तो कंफ्यूज मत होना, ये मत सोचना कि कोई नया चैप्टर है, कोई नया ही चैप्टर ऑर्गेनिक में इंट्रोड्यूस हो गया। Haloalkanes are also called as alkyl halides and haloarenes are also called as your aryl halides, ठीक है। अब बेटा haloalkanes के अंदर अगर हम बात करें, ठीक है, haloalkanes के अंदर जो हैलोजन होता है X, वो किससे अटैच हो रखा होता है, sp3 hybridised carbon से। किससे अटैच हो रखा होता है, जो X है यानी जो हैलोजन है वो किससे अटैच हो रखा होता है बेटा, sp3 hybridised carbon से। कार्बन की तीन हाइब्रिडाइजेशन होती है, sp3, sp2, sp, ठीक है। sp3 जब कार्बन के चारों बॉन्ड सिग्मा हो, sp2 कब होती है, जब तीन सिग्मा एक पाई बॉन्ड और sp2, सॉरी sp कब होता है, जब दो सिग्मा दो पाई हो। तो अब अगर मैं यहाँ पर देखूं haloarenes के अंदर हैलोजन इस कार्बन से जुड़ा है बेटा, एक दो तीन चार बॉन्ड्स है, जिसमें ये सिग्मा, ये सिग्मा, ये सिग्मा और ये वाला कैसा बॉन्ड है, पाई बॉन्ड। अब यहाँ पर कार्बन ने तीन सिग्मा एक पाई बॉन्ड बना रखा है, यानी यहाँ पर हैलोजन जिस कार्बन से अटैच्ड है वो कैसी हाइब्रिडाइज्ड है आपकी, sp2, ठीक है। तो haloalkanes में halogen is attached to sp3 hybridised carbon, haloarenes के अंदर बेटा halogen is attached to sp2 hybridised carbon, ठीक है। यहां तक बात क्लियर, इंट्रोडक्शन क्लियर। चलो अब हम बात करते हैं बेटा क्लासिफिकेशन की, कि हम haloalkanes और haloarenes को अलग-अलग तरह से क्लासिफाई करते हैं। पहला क्लासिफिकेशन है बेटा on the basis of number of halogen atoms, कि किस मतलब अगर किसी कंपाउंड में एक हैलोजन है तो क्या बोले, किसी में दो हैलोजन है तो क्या बोले, दो से ज्यादा है तो क्या बोले। सो, जल्दी से बता दो क्योंकि रिवीजन तो है ही, आप लोगों ने I am very sure कि एक बार तो एटलीस्ट चैप्टर कर ही रखा होगा, इतना मैं एज्यूम कर रही हूँ। सो, बेटा नंबर ऑफ हैलोजन एटम्स के बेसिस पर हम किस किस में क्लासिफाई करते हैं। पहला क्लासिफिकेशन है मोनोहैलोअल्केन्स एंड मोनोहैलोअरीन्स, है ना। मोनोहैलोअल्केन्स एंड मोनोहैलोअरीन्स का मतलब क्या है, जहां पर एक हैलोजन हो, है ना। haloalkanes में अगर एक ही हैलोजन है तो मोनोहैलोअल्केन्स, haloarene में अगर एक ही हैलोजन है तो मोनोहैलोअरीन्स बुलाएंगे। दूसरा हो जाता है बेटा आपका डाई haloalkanes and di haloarenes, और तीसरा हो जाता है आपका poly haloalkanes and poly haloarenes, ठीक है। सो डेफिनेशन लिखवाने के आज सच मुझे लग नहीं रहा आपको समझ आ रहा होगा। मोनो का मतलब एक, डाई का मतलब जहां दो हो, पॉली का मतलब है दो से ज्यादा हैलोजन्स हो। एग्जाम्पल कर लेते हैं। सो बेटा मोनो हैलो एल्केन के एग्जाम्पल जहां पे एक ही हैलोजन हो, जैसे कि C H three C L है ना, C two H five B R, bromobenzene, chlorobenzene, इस तरह के कंपाउंड्स में एक ही हैलोजन है। ये हो गए मोनोहैलोएल्केन, मोनोहैलोएल्केन, ये हो गया मोनोहैलोअरीन, ठीक है। डाई haloalkanes, डाई haloarenes के एग्जांपल अगर देखें तो बेटा जैसे कि आपका हो गया C H two C L, C H two C L, है ना, एक कंपाउंड है, दो हैलोजन प्रेजेंट है, ठीक है। ऐसा भी कुछ हो सकता है C H three C C L C L H, है ना, ऐसा भी तो कुछ हो सकता है। ऐसा कुछ हो सकता है बेंजीन रिंग के अंदर ही दो हैलोजन प्रेजेंट हो, ठीक है, क्लोरो हो सकता है, ब्रोमो हो सकता है, अलग अलग तरह के। सो डाई haloalkanes, डाई haloarenes जहां पर दो हैलोजन्स प्रेजेंट हो। पॉली haloalkanes, पॉली haloarenes में क्या हो जाएगा बेटा, जहां पे दो से ज्यादा, जैसे कि आपका C H C L three chloroform, C H B R three bromoform, C H I three iodoform, C C L four carbon tetrachloride etcetera, है ना। चलो अब मोनोहैलोएल्केन्स, मोनोहैलोअरीन्स को भी बेटा हम फर्दर और क्लासिफाई कर सकते हैं, जैसे कि देखना, सवाल अभी आपसे पूछेंगे हम। चलिए सो बेटा अगर मैं इसकी बात करूं, इसमें भी एक ही हैलोजन है, इस कंपाउंड में भी एक ही हैलोजन है, इसमें भी एक ही हैलोजन है, तो ये तीनों ही मोनोहैलोएल्केन्स हैं। पर अब क्लोरीन किस कार्बन पे लगा है, उस कार्बन की डिग्री क्या है, उसके बेसिस पर भी हम बेटा फर्दर क्लासिफाई कर सकते हैं। जैसे कि अब आप यहां पर देखें, तो बेटा यहाँ पर हैलोजन जिस कार्बन पर जुड़ा है आपको पड़ोसी देखने होते हैं, ठीक है। अगर कार्बन बेटा एक ही और कार्बन से जुड़ा हो, ये कार्बन अगर एक ही और कार्बन से जुड़ा है तो इसकी डिग्री क्या हो जाएगी? प्राइमरी। अगर ये कार्बन दो कार्बन से जुड़ा है तो क्या डिग्री हो जाएगी बेटा? 2 डिग्री। अगर ये वाला कार्बन तीन कार्बन से जुड़ा हुआ है तो कैसा हो जाएगा बेटा? टर्शरी। इस तरह से देखा जाता है, चार से लगा होगा तो क्वाटरनरी, ठीक है। पर एल्काइल हैलाइड्स के अंदर मोनोहेलोएल्केन में एक तो कार्बन का बॉन्ड हैलोजन के साथ है बेटा, Cl जिस कार्बन पे है वो एक ही और कार्बन से जुड़ा है, तो ये आपका कैसा हो जाएगा? प्राइमरी। कैसा हो जाएगा? It's a primary alkyl halide. कैसा एल्काइल हैलाइड है बेटा? प्राइमरी एल्काइल हैलाइड है। यहां पर देखो हैलोजन जिस कार्बन पे जुड़ा है, ठीक है, या मैं लिख देती हूं कि जो ये वाला है आपका, ये कैसा हो गया, इसको हम थोड़ा नीचे लिख लेते हैं, ये कैसा हो गया आपका? Primary alkyl halide. चलिए सेकेंड वाले की बेटा डिग्री आइडेंटिफाई करने की कोशिश करें। हैलोजन जिस कार्बन पे है वो एक और दो, दो कार्बन से जुड़ा है। अगर हैलोजन जिस कार्बन पे बेटा वो फर्दर दो कार्बन से जुड़ा है, यानी उस कार्बन के दो पड़ोसी हैं, है ना, दो पड़ोसी हैं, तो ये कैसा अल्काइल हैलाइड हो जाएगा आपका? 2 डिग्री सेकेंडरी अल्काइल हैलाइड हो जाएगा। और इस पर देखो ध्यान दो बेटा, हैलोजन जिस कार्बन पर है वो एक दो तीन कार्बन से जुड़ा है, इस कार्बन के कितने पड़ोसी हैं? तीन पड़ोसी हैं, तो ये कैसा अल्काइल हैलाइड हो जाएगा बेटा आपका? 3 डिग्री, यानी टर्शरी अल्काइल हैलाइड। कैसा हो जाएगा? टर्शरी अल्काइल हैलाइड, ठीक है। तो मोनोहेलोएल्केन को भी हमने डिग्री के बेसिस पे तीन में क्लासिफाई करा है, primary, secondary and tertiary alkyl halide, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं बेटा dihaloalkanes and dihaloarenes. Dihaloalkanes and dihaloarenes को, अ, मतलब डाई haloalkanes को हम फर्दर दो में क्लासिफाई कर रहे हैं, उसको मैं नेक्स्ट स्लाइड में ले रही हूँ। ये NCERT में दे तो रखा है पर बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं दे रखा, पर एग्जाम्पलर के अंदर क्वेश्चंस पूछे हुए हैं, ठीक है। So next I will be classifying this dihaloalkanes, ठीक है। नोट्स आपको मिल जाएंगे बेटा, नोट्स की टेंशन मत लेना, है ना। नोट्स आप, मैं यही एडवाइस करूंगी कि नोट्स खुद ही बनाना, मतलब खुद का मतलब है कि प्रिंट आउट मत निकालना, खुद से लिखकर बनाना, ठीक है। इससे क्या होता है, आप जितनी बार लिखोगे चीज उतना एक तो प्रैक्टिस होता है और लिखते लिखते चीजें याद भी हो जाती हैं। चलिए सो बेटा अब हम क्लासिफाई कर रहे हैं dihaloalkanes and dihaloarenes को। उसमें हम डाई haloalkanes को क्लासिफाई कर रहे हैं।
सो बेटा डाई haloalkanes को हम फर्दर दो में क्लासिफाई करते हैं, जेमिनल या ऐसे लिख देते हैं जेम डाई हेलाइड, और सेकंड हो जाता है बेटा आपका विसिनल या V I C dot di halide. चलिए कहीं ना कहीं तो पढ़ा होगा ये। तो बेटा हमने डाई haloalkanes को फर्दर दो में क्लासिफाई करा है, ठीक है, जेमिनल एंड विसिनल। अब अगर हम जेमिनल की बात करें बेटा तो जेमिनल में क्या होता है, two halogens are present on the same carbon, ठीक है, two same halogens are present on the same carbon, ठीक है। और विसिनल में क्या होता है बेटा, टू सेम हैलोजन्स, पहली बात तो दोनों हैलोजन सेम होने चाहिए, two same halogens are present on the adjacent carbon, अगल बगल वाली पर, ठीक है। तो अगर तो बेटा आपको दो सेम हैलोजन एक ही कार्बन पे, तो जेमिनल में क्या है, एक ही कार्बन पर दो हैलोजन प्रेजेंट है, और विसिनल में दो हैलोजन बेटा एडजेसेंट, एक एक पर एक एक पर, ठीक है। यहां तक बात क्लियर? चलो, सो जेमिनल या gem dihalides are also known as, are also known as alkylidene halide. क्या बुलाते हैं बेटा? Alkylidene halide. And vicinal dihalides are also known as alkylene dihalides. क्या बुलाते हैं? एल्काइलीन डाइहेलाइड। जैसे मैं एग्जांपल लेती हूं, C H three C H C L two, इसको एक्सपैंड करके ऐसे बना लेते हैं C H three C C L C L H, है ना बेटा। दो हैलोजन सेम एक ही कार्बन पे है। When two halogen, when two same halogens are present on one carbon it's geminal. When two same halogens are present on adjacent carbon atoms, अगल बगल वालों पर हो, तो कैसा होता है आपका? विसिनल होता है। Geminal is also called as, ये कॉमन नेम है, alkylidene halide, and vicinal is also called as alkylene dihalide, ठीक है। तो अगर अब जैसे इस कंपाउंड का आईयूपीएसी नेम अगर मुझे लिखना हो तो आईयूपीएसी नेम क्या हो जाएगा बेटा? One comma one dichloro ethane, यही होगा ना यार, वन कॉमा वन डाइक्लोरोइथेन। पर अगर कॉमन नेम लिखना हो तो बेटा इसका हो जाएगा दो कार्बन के लिए इथाइलिडीन क्लोराइड। क्या हो जाएगा? Ethylidene chloride. विसिनल का एग्जाम्पल देखो, देखो बहुत तेजी से ये हो गया, ठीक है। आप क्लोरीन की जगह बेटा ब्रोमीन भी ले सकते हो, है ना, दोनों पर दोनों सेम होने चाहिए। तो अब बेटा अगर मैं इसका आईयूपीएसी नेम लिखूं तो आईयूपीएसी नेम हो जाएगा वन कॉमा टू डाइक्लोरोइथेन, है ना यार, कि वन पे भी और टू पे भी दो बार क्लोरो आया तो डाइक्लोरो, दो कार्बन के लिए एथ, सिंगल बॉन्ड के लिए N. One comma two dichloroethane, this was one comma one, one पर ही दो बार था, one comma one dichloroethane, this is ethylidene chloride. इसका, इसका नाम क्या हो जाएगा बेटा? इथाइलीन, इथाइलीन डाइक्लोराइड। क्या हो जाएगा? Ethylene dichloride. इतनी बात क्लियर है? तो नंबर ऑफ हैलोजन एटम्स के बेसिस पर हमने तीन में क्लासिफाई करा, mono, di and poly. Mono को भी बेटा मैंने फर्दर तीन में क्लासिफाई करा, primary, secondary and tertiary. Di वाले में डाई haloalkanes को मैंने फर्दर दो में करा, geminal and vicinal di haloalkanes को, ठीक है, जहां पे दो हैलोजन्स प्रेजेंट थे, दो हैलोजन सेम कार्बन पर हो सकते थे, दो हैलोजन एडजेसेंट कार्बन पर हो सकते थे। डाई haloarenes का सच कोई क्लासिफिकेशन नहीं है। पॉली haloalkanes and poly haloarenes जहां पे दो से ज्यादा हैलोजन्स हो, तीन चार, ठीक है, सेम कार्बन पे हो सकते हैं, अलग अलग पर हो सकते हैं। चलिए, so with this, this is the first classification. Second classification है बेटा आपका, अ, हाइब्रिडाइजेशन के बेसिस पर। तो सेकेंड क्लासिफिकेशन हम कर रहे हैं based on the hybridization of carbon attached with halogen. Halogen किस तरह की कार्बन पर अटैच्ड है? तो बेटा हैलोजन या तो अटैच हो सकता है sp3 hybridised carbon के साथ, या फिर हैलोजन किसके साथ अटैच हो सकता है बेटा? sp2 hybridised carbon के साथ, है ना। और उसी के बेसिस पर हम फर्दर sp3 hybridization अगर है तो हम फर्दर तीन में क्लासिफाई करते हैं।
चलिए पहला हो जाएगा बेटा आपका, सो बेटा पहला हो जाएगा आपका एल्काइल हैलाइड्स, दूसरा हो जाएगा आपका अलाइलिक हैलाइड्स और तीसरा हो जाएगा आपका बेंजाइलिक हैलाइड्स। तीसरा कौन सा हो जाएगा? Benzylic halides. और sp2 hybridised carbon पर अगर हैलोजन लगा होता है तो इसको हम दो में क्लासिफाई करते हैं। वो दो क्लासिफिकेशन कौन सा है बेटा आपका? वो दो क्लासिफिकेशन है आपका विनाइलिक हैलाइड्स और दूसरा हो जाता है आपका अराइल हैलाइड्स। ठीक है, अब एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो बेटा एल्काइल हैलाइड्स में तो हमने पहले ही करा, जहां पर हैलोजन एल्काइल ग्रुप के साथ है और एल्काइल ग्रुप में जो कार्बन है अपनी वो कैसी हाइब्रिडाइज्ड होगी? sp3। कैसी हाइब्रिडाइज्ड होगी? sp3। अब जरा अलाइलिक देखो, अलाइलिक क्या होता है बेटा? C डबल बॉन्ड C के जो नेक्स्ट कार्बन है उसको एलाइलिक कार्बन कहते हैं और वो sp3 hybridised है तभी एलाइलिक बोलते हैं। C डबल बॉन्ड C के नेक्स्ट वाली, और अगर अलाइलिक कार्बन पर हैलोजन प्रेजेंट होता है then it is called as your allylic halides. तो ये हो गया CH2 double bond CH CH2 Cl। ठीक है, तो ये हो गई बेटा आपकी अलाइलिक कार्बन जिस पर हैलोजन प्रेजेंट है और ये कैसी होगी आपकी sp3 hybridised. एक दो तीन चार, चारों बॉन्ड्स कार्बन के सिग्मा है। तो allylic halides are those halides in which halogen is attached to allylic carbon and the allylic carbon is sp3 hybridized. Allylic carbon कौन सी होती है बेटा? C डबल बॉन्ड C के नेक्स्ट वाली। ठीक है, बेंजाइलिक हैलाइड देखें, ठीक है, बेंजीन से जो अटैच्ड कार्बन है बेटा that is benzylic carbon, और उस पर बेंजाइलिक कार्बन भी अगेन आपकी कैसी होती है? sp3 hybridised. कैसी है ये कार्बन बेटा आपकी? sp3 hybridised. ठीक है, तो हैलोजन किस तरह की sp3 hybridised carbon के साथ अटैच्ड है उसको भी हम फर्दर क्लासिफाई करते हैं, alkyl halides, allylic halides, benzylic halides. ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं विनाइलिक एंड अराइल हैलाइड्स। इनमें बेटा हैलोजन जो है वो आपका किससे अटैच्ड है? sp2 hybridised carbon से, जैसे कि CH2 double bond CHCl। This is the example of vinylic halides. ठीक है, अब बेटा C डबल बॉन्ड C वाली कार्बन, ठीक है, C डबल बॉन्ड C वाली कार्बन विनाइलिक होती है।
या तो ऐसे हो कि हैलोजन इधर लगा हो तो भी बात ठीक है, या हैलोजन इधर लगा हो तो भी बात ठीक है। सी डबल बॉन्ड सी वाली कार्बन ही कौन सी होती है? विनाइलिक कार्बन। और ये कार्बन बेटा सिग्मा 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 पाई, तीन सिग्मा एक पाई, कैसी हाइब्रिडाइजेशन है यहाँ पर कार्बन की? sp2। तो एलाइलिक था बेटा सी डबल बॉन्ड सी के नेक्स्ट वाला जिस पर हैलोजन अटैच था एलाइलिक कार्बन पे, and that was sp3 hybridised. Vinylic के सी डबल बॉन्ड सी वाली ही कार्बन जिस पर हैलोजन अटैच्ड है, and that is sp2 hybridised. और अराइल हेलाइड तो हम पहले ही पढ़ चुके हैं, जब हैलोजन बेंजीन रिंग की हाइड्रोजन को हटाकर डायरेक्ट लगा हो, ठीक है। यहां पर जो ये कार्बन है ये कैसी हाइब्रिडाइज्ड है बेटा? sp2, sp2। तो sp3 पे तीन एल्काइल, एलाइलिक, बेंजाइलिक, sp2 पर दो विनाइलिक एंड अराइल हेलाइड्स। यहां तक बात क्लियर है? जल्दी बता दो यार गाइस। चलिए सो अब बात करते हैं बेटा नॉमेनक्लेचर की। तो अगर हम haloalkanes का नॉमेनक्लेचर की बात करें, सो कॉमन नेम अगर हम haloalkanes का लिख रहे हैं तो हम लिख देते हैं अल्काइल हेलाइड्स, ठीक है। मैं ये haloalkanes की बात कर रही हूँ, ठीक है, haloalkanes की, ठीक है। और अगर तो बेटा हम आईयूपीएसी नेम लिखते हैं तो पहले तो बात करते हैं आईयूपीएसी नेम के लिए पूरा एक फ्लो चार्ट होता है आपका, ठीक है। हेलाइड्स भी नहीं, हेलाइड कर लेता ना, एक ही हैलोजन। चलिए तो बेटा आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर के लिए एक पूरा फ्लो चार्ट क्या होता है? सबसे पहले नाम में आता है टू डिग्री प्रीफिक्स, फिर आता है वन डिग्री प्रीफिक्स, फिर आता है वर्ड रूट, फिर आता है वन डिग्री सफिक्स, और फिर क्या आता है बेटा टू डिग्री सफिक्स, ठीक है। टू डिग्री प्रीफिक्स आता है जब आपके पास ब्रांचिंग हो, सब्सटीट्यूएंट हो, ठीक है, anything that is not a part of your chain, ठीक है, that is substituent, branching, ठीक है। वन डिग्री प्रीफिक्स तभी आता है जब आपका कंपाउंड क्लोज चेन होता है, and then we use cyclo. Word root denote करता है मेन चेन के अंदर कितना कार्बन एटम है। वन डिग्री सफिक्स लिंकेज बताता है कार्बन कार्बन की, जैसे कि सिंगल बॉन्ड है अगर तो एन लगा दिया, डबल बॉन्ड है तो एन लगा दिया, ट्रिपल बॉन्ड है तो आइन लगा दिया, लिंकेज बताता है, ठीक है। और टू डिग्री सफिक्स जब आपका फंक्शनल ग्रुप होता है। पर, पर बेटा जो हैलोजन्स होते हैं, जो हैलोजन्स होते हैं वो नाम में कैसे ऐड होते हैं? Halogens are added as 2 degree prefix. ये नाम में बेटा एंड में नहीं लगते, सफिक्स में नहीं लगते, ये नाम में कहां पर लगते हैं? आगे लगते हैं, स्टार्टिंग में लगते हैं। They are added as 2 degree prefix और इनके लिए जो 2 डिग्री प्रीफिक्स आता है वो क्या आता है आपका? हैलो। क्या आता है? हैलो। क्लोरीन के, फ्लोरीन का फ्लोरो, क्लोरो, ब्रोमो, आइडो, इस तरह से, ठीक है। तो आईयूपीएसी नेम हम कैसे लिखते हैं अल्काइल हैलाइड्स का? haloalkanes. कैसे लिखते हैं? haloalkanes. जैसे कि एक दो एग्जांपल करते हैं। CH3Cl। अब CH3Cl का बेटा अगर तो मैं आईयूपीएसी नेम लिखूंगी तो 1 पे क्लोरो, एक कार्बन के लिए मैथ सिंगल बॉन्ड एन, तो जाएगा क्लोरोमीथेन या 1 क्लोरोमीथेन भी लिख सकते हैं। पर जब मैं कॉमन नेम लिखूंगी, ब्रैकेट इस ब्लू कलर से लिख रही हूँ, कॉमन नेम क्या हो जाएगा इसका बेटा? Methyl chloride. क्या हो जाएगा? Methyl chloride. तो आप देख रहे होगे common name is written as alkyl halide है ना, methyl chloride, ethyl chloride, ethyl bromide, इस तरह से। पर आईयूपीएसी नेम कैसे लिख रहे हैं? हेलोएल्केन में जैसे इधर हो गया क्लोरोमीथेन। बाकी रूल्स देखो वेरी हो जाते हैं क्योंकि अगर डबल या ट्रिपल प्रेजेंट है तो आपको लिंकेज बतानी पड़ती है। जैसे ये हो गया। अब यहाँ पर बेटा हैलोजन, अब आईयूपीएसी नेम ही लिख रहे हैं हम सारा, है ना, तो 1 2 3, यहाँ पर ये हो जाएगा 2 ब्रोमो प्रोपेन। क्या हो जाएगा? 2 पे ब्रोमो, 3 कार्बन की चेन के लिए prop single bond ane, 2 bromo propane. मान लो ये हो गया क्लोज चेन है। अब यहाँ पर बेटा हैलोजन क्लोज चेन की फर्स्ट कार्बन पे है ना, मैंने हैलोजन को लोएस्ट नंबर दिया जिस कार्बन पर वो है, या तो 1 क्लोरो लिख सकते हैं या डायरेक्ट लिख सकते हैं 1 पे फर्स्ट कार्बन पे क्लोरो। क्लोज चेन के लिए लगाएंगे साइक्लो, 1 2 3 4 5 का क्लोज चेन है, पेंट सिंगल बॉन्ड एन, तो ये हो जाएगा 1 क्लोरो साइक्लोपेंटेन। तो इस तरह से बेटा हम हैलोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स का नॉमेनक्लेचर करते हैं। बाकी धीरे धीरे अभी और जब चैप्टर आगे बढ़ेगा तो वहां पर आ जाएगा, ठीक है, अलग अलग कंपाउंड्स में। So this is how we write the nomenclature of halogen containing compounds. So IUPAC name is written as haloalkanes, halogen पहले आता है, पर common name is written as alkyl halide. एक दो बेंजीन कंटेनिंग कंपाउंड्स की भी कर लेते हैं।
चलिए ट्राई करें खुद से। चलिए अब थर्ड फोर्थ वाले में थोड़ा सा ध्यान देना बेटा, you have to write IUPAC name only. But अब प्रॉब्लम क्या है, अब हमारे पास हैलोजन है और डबल बॉन्ड है। अब आप सोच रहे हो कि मैम किसको प्रायोरिटी दें, यहां से हैलोजन फर्स्ट पर आएगा पर डबल बॉन्ड सेकंड पर आएगा अगर तुम राइट से नंबरिंग करते हो, और अगर मैं यहां से नंबरिंग करती हूँ तो वन पर डबल बॉन्ड आएगा पर हैलोजन थर्ड पर आएगा। अब मैं हैलोजन को नंबर वन दूं, हैलोजन वाली कार्बन को या डबल बॉन्ड वाली कार्बन को, तो बेटा डबल और ट्रिपल बॉन्ड की प्रायोरिटी हैलोजन से ज्यादा होती है। तो हम डबल बॉन्ड की कार्बन को वन, इसको टू और इसको थ्री देंगे। हमें इसको लोएस्ट नंबर देना है। फिर पहले हैलोजन आएगा क्योंकि वो सब्स्टिट्यूएंट की तरह टू डिग्री प्रीफिक्स की तरह आएगा, तो ये हो जाएगा थ्री क्लोरो, थर्ड कार्बन पे क्लोरो, तीन की चेन के लिए prop, double bond one carbon पे तो टू के साथ होगा, ऑब्वियस है। प्रॉप वन ही लिख सकते हो या डायरेक्ट लिख सकते हो बेटा प्रोपीन, ठीक है। चलिए कहीं से भी करो, यहाँ पर बेटा हैलोजन सेकंड कार्बन पर है और इधर से भी सेकंड पर है, टू पर और थ्री पर दो बार आया तो डाइक्लोरो, एक दो तीन चार की चेन के लिए हो जाएगा butane, two comma three dichloro butane. चलिए सिक्स्थ बेटा हो जाएगा आपका ब्रोमो बेंजीन, चाहो तो वन ब्रोमो बेंजीन भी लिख सकते हो, डायरेक्ट लिख सकते हो ब्रोमो बेंजीन। यहाँ पे वन पे और टू पर ये हो जाएगा one comma two di bromobenzene. इसके अलावा बेटा हम इसको ऑर्थो डाइब्रोमोबेंजीन भी बोल सकते हैं। जो दो एडजेसेंट वाला होता है वो होता है ऑर्थो, है ना, है ना। फर्स्ट और सेकंड इधर भी हो सकता है, सेकंड इधर भी हो सकता है। एडजेसेंट वाली कौन सी होती है बेटा आपकी ऑर्थो, ऑल्टरनेट वाली कौन सी होती है बेटा? मेटा। अब ऑल्टरनेट ये भी हो सकती है तो ये भी मेटा हो सकती है। और जो एग्जैक्ट ऑपोजिट होती है वो कौन सी होती है? पैरा। तो one two is ortho, one three is meta, one four is para. One और टू पर हैलोजन है और दो बार आया तो I can write it as ortho. जब मैंने ऑर्थो बोल दिया मतलब ये दोनों एडजेसेंट पर है, वन टू पर है। तो वन टू डाइब्रोमोबेंजीन और we can call it as ortho dibromobenzene. चलिए एट्थ में देखो, एट्थ में देखो गाइस, अब एट्थ में क्या है? अब एट्थ में यार एक कंफ्यूजन आ रहा है, मैम इधर से भी हैलोजन सेकंड पर है, इधर से भी हैलोजन सेकंड पर आ रहा है, पर अब क्या करें? यहां से क्लोरो है, वहां से ब्रोमो है, अब हम किसको चूज करें? तो बेटा अगर टाई हो रहा है तो आप किसको प्रायोरिटी दोगे? अल्फाबेट को, जो अल्फाबेटिकली पहले आ जाए। अल्फाबेटिकली बेटा ये सी से स्टार्ट होगा, ये बी से स्टार्ट होगा, बी पहले आता है तो हम नंबरिंग ब्रोमो वाली कार्बन को लोएस्ट देंगे, क्योंकि इधर से भी टू है, इधर से भी टू है, मैं कैसे डिसाइड करूं? तो हमने अल्फाबेट पे छोड़ दिया, ठीक है। तो one two third and fourth carbon, two पर ब्रोमो, तीन पर क्लोरो, एक दो तीन चार कार्बन के लिए ब्यूट सिंगल बॉन्ड एन, तो नाम क्या हो जाएगा? Two bromo three chloro butane. यहां तक बात क्लियर है? So that's how we write the nomenclature, the IUPAC name of halogen containing compounds. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं बेटा आइसोमेरिज्म की। तो जो haloalkanes है उनके अंदर दो तरह का बेसिकली आइसोमेरिज्म होता है। The first one is they can show chain isomerism. जैसे मैं एग्जांपल लेती हूँ, चेन आइसोमेरिज्म जब चेन लेंथ में फर्क आता है, पोजीशन आइसोमेरिज्म जब पोजीशन में फर्क आता है। तो चेन आइसोमेरिज्म में एग्जांपल देखें जरा, ठीक है। अब दोनों कंपाउंड्स का बेटा मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या सेम है? आइसोमेरिज्म होने के लिए पहला कंडीशन ही ये है। इस कंपाउंड का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आएगा सी फोर तीन दो पांच छह सात आठ नौ एच नाइन बी आर। क्या दूसरे का भी यही है? एक दो तीन चार कार्बन सी फोर तीन तीन छह सात आठ नौ एच नाइन बी आर, तो दोनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, तो आइसोमेरिज्म हो सकता है, ठीक है। अब दोनों कंपाउंड्स का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है पर स्ट्रक्चर अलग है। अब स्ट्रक्चर्स की वजह से अलग-अलग तरह का आइसोमेरिज्म होता है। यहाँ पे बेटा अगर मैं इस कंपाउंड को देखूं तो वन टू थ्री फोर, इसका नाम हो जाएगा वन ब्रोमो, या डायरेक्ट भी लिख सकते थे ब्यूटेन।
है ना। और इस कंपाउंड का नाम क्या हो जाएगा बेटा, यहाँ से भी ब्रांचिंग सेकंड पे है, यहाँ से भी ब्रांचिंग सेकंड पर है, पर राइट से नंबरिंग करूँगी तो फायदा हैलोजन को भी हो जाएगा, क्योंकि अगर मैं यहाँ से करती तो वन टू थ्री हैलोजन थर्ड पर आता, यहाँ से कर रही हूँ तो वन टू थ्री ब्रांचिंग तो टू पर ही है ना, तो हैलोजन का भी लगे हाथ फायदा करा देते हैं, है ना। क्या बात है, कोई नुकसान थोड़ा ना है। पहले बेटा हैलोजन का नाम लिखेंगे अल्फाबेटिकली, बी पहले आ रहा है तो वन ब्रोमो टू मिथाइल, वन पे ब्रोमो टू मिथाइल, तीन कार्बन के लिए प्रॉप सिंगल बॉन्ड एन। तो दोनों कंपाउंड्स का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, पर बेटा कार्बन की चेन लेंथ में फर्क है। कैसे फर्क है? यहाँ पर मेन चेन कितने कार्बन की है? चार कार्बन की, चार कार्बन की, ठीक है। और यहाँ पर मेन चेन कितने कार्बन की है आपकी? तीन कार्बन की चेन लेंथ है। तो अगर बेटा कंपाउंड्स का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम हो पर स्ट्रक्चर में डिफरेंस चेन लेंथ की वजह से आए, मेन चेन की लेंथ की वजह से आए। देखो हैलोजन इधर भी फर्स्ट पर है, इधर पे भी फर्स्ट पर है, हैलोजन की पोजीशन सेम है पर कार्बन की मेन चेन का लेंथ अलग अलग है। इधर चार का चेन लेंथ है, इधर तीन का मेन चेन का लेंथ है। Then it is called as chain isomerism. इसके अलावा बेटा ये पोजीशन आइसोमेरिज्म भी दिखा सकते हैं। मैं इसी कंपाउंड को ही लेकर चल रही हूँ, C four H nine B R. तो इसमें देखो बेटा एक पॉसिबिलिटी ये है और एक पॉसिबिलिटी ये भी है, है ना। या चलो उधर बना लेते हैं। चलो दोनों का अगर आईयूपीएसी नेम लिखें तो बेटा इसका हो जाएगा वन ब्रोमो ब्यूटेन और इसका हो जाएगा टू ब्रोमो ब्यूटेन। यही होगा गाइस यार, है ना। अब अगर देखा जाए तो बेटा दोनों कंपाउंड्स की मेन चेन सेम है, तो चेन आइसोमेरिज्म तो अपना नहीं हो रहा। काहे नहीं हो रहा? वाई? बिकॉज यहाँ पे भी चार का चेन है ब्यूट, वहां पे भी चार का चेन है ब्यूट, वर्ड रूट तो सेम है, वर्ड रूट अगर सेम है तो कार्बन का चेन लेंथ तो सेम है, पर, पर यहाँ पर किस चीज का फर्क आ रहा है जल्दी से बता दो यार। यहाँ पर बेटा फर्क किस चीज का आ रहा है? हैलोजन की पोजीशन का। यहाँ पर ब्रोमो फर्स्ट कार्बन पर लगा है, जबकि यहाँ पे ब्रोमो कौन सी कार्बन पर लगा है बेटा? सेकंड कार्बन पे लगा है।
सो दोनों कंपाउंड्स का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला यही है C four H nine B R, पर जब कंपाउंड का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम हो, स्ट्रक्चर में डिफरेंस आए ड्यू टू दी पोजीशन। यहाँ पर बेटा हैलोजन की पोजीशन में फर्क आ रहा है, एक बार फर्स्ट कार्बन पे लगा है, एक बार सेकंड कार्बन पे लगा है, तो दोनों कंपाउंड सेम नहीं होंगे, ठीक है। So one is one bromobutane, the other is two bromobutane, and इन दोनों में क्या रिश्ता है, ये रिश्ता क्या कहलाता है, ये रिश्ता क्या कहलाता है बेटा, they are position isomers to each other, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं बेटा जी कार्बन और हैलोजन के बॉन्ड की, nature of carbon halogen bond की बॉन्ड जो है कार्बन और हैलोजन के बीच में किस तरह का है। चलिए सो बेटा कार्बन और हैलोजन में यहां पर, ओहो कलर भी देखो, ग्रीन सेलेक्ट करना चाहते थे हम। Where X can be fluorine, chlorine, bromine और आयोडीन, इन चारों में से कुछ भी हो सकता है। अब यहां पर अगर मैं बात करूं बेटा तो कार्बन और हैलोजन में हैलोजन जो होता है वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। अगर ये इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा तो ये क्या करेगा, शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को हैलोजन अपनी तरफ ज्यादा खींचेगा, है ना। इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट का काम क्या होता है, to attract the shared pair of electron towards itself, जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, जिसकी वजह से बेटा यहाँ पर हैलोजन पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज आ जाता है और कार्बन पर कैसा चार्ज एक्वायर हो जाता है, पार्शियल पॉजिटिव। और हम बोलते हैं कि कार्बन और हैलोजन का ये जो बॉन्ड है ये कैसा होता है बेटा, पोलर होता है। कैसा नेचर होता है इस बॉन्ड का, पोलर होता है, पोलैरिटी आ जाती है, चार्ज सेपरेशन प्रोड्यूस हो जाता है, ठीक है। जितना ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होगा, जैसे नीचे आते हैं फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन में, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती जाती है, तो पोलैरिटी भी कम होती जाती है। चलिए अब यहां पर दो तीन चीजें आती हैं। पहला सी एक्स यानी carbon halogen bond length, C X bond length, कि कार्बन हैलोजन का बेटा जो बॉन्ड लेंथ है उसका ऑर्डर क्या आता है। तो मैं हेलो एल्केन में जो ले रही हूँ सारे कॉमन ले रही हूँ, तुम सोच के बताना।
C H three F, C H three C L, C H three B R and C H three I. कहां पे तुम्हें लगता है कि कार्बन हैलोजन का बॉन्ड लेंथ बेटा बढ़ रहा होगा? देखिए जैसे जैसे बेटा, अब देखो ये कार्बन फ्लोरीन है, ये कार्बन क्लोरीन है, ये कार्बन ब्रोमीन है, ये कार्बन आयोडीन है। जैसे जैसे हैलोजन का साइज बढ़ेगा इसके न्यूक्लियस से इसके न्यूक्लियस का डिस्टेंस भी बढ़ेगा और बॉन्ड लेंथ क्या करती जाएगी बेटा, इंक्रीज करती जाएगी। तो बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर आता है आपका ये, ठीक है। कार्बन फ्लोरीन का बॉन्ड लेंथ छोटा, कार्बन क्लोरीन का उससे ज्यादा, कार्बन ब्रोमीन का उससे ज्यादा, कार्बन आयोडीन का उससे ज्यादा। सेकेंड ऑर्डर बात करते हैं बेटा बॉन्ड एंथैल्पी। ऑफ कोर्स मैं सी एक्स बॉन्ड की बात कर रही हूँ, कार्बन और हैलोजन की बॉन्ड एंथैल्पी, ठीक है। अब बेटा जहां पर बॉन्ड छोटा होता है ना उसको तोड़ने में मुश्किल होती है। बॉन्ड अगर लंबा है, है ना, दो लोगों में अगर दूरी ज्यादा है तो आसानी से लड़ाई झगड़ा हो सकता है, आसानी से हम थोड़ी सी आग लगाएंगे देखो कैसे लड़ाई हो रही होगी। तो अगर बॉन्ड लंबा है तो एनर्जी कम लगता है क्योंकि बॉन्ड आसानी से टूट सकता है। दो चीजों के बीच में अगर डिस्टेंस कम है, बॉन्ड लेंथ छोटा है, यानी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा है, वहां पर बॉन्ड को तोड़ने में एनर्जी भी ज्यादा लगती है। तो अगर हम बॉन्ड एंथैल्पी की बात करें, that I am talking about the bond dissociation energy. तो बेटा बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी का ऑर्डर रिवर्स हो जाता है। कार्बन फ्लोरीन का बॉन्ड तोड़ने में एनर्जी ज्यादा लगती है, कार्बन क्लोरीन में उससे कम, कार्बन ब्रोमीन में उससे कम, और कार्बन और आयोडीन का बॉन्ड तोड़ने में तो और कम एनर्जी लगती है क्योंकि बॉन्ड लंबा हो चुका होता है, आसानी से टूट जाता है, एनर्जी कम लगता है। चलिए थर्ड जो ऑर्डर आता है बेटा वो यहां पर पूछा जाता है आपसे डाइपोल मोमेंट का, डाइपोल मोमेंट का, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। थर्ड वाले पे तो मैं डबल स्टार बनाऊंगी, ओहो सूरज बन गए, कि इससे सवाल आता ही आता है। सो डाइपोल मोमेंट में यहां पर क्या होता है कि हमें लगता है कि सी एच थ्री एफ है ना, फ्लोरोमीथेन का डाइपोल मोमेंट सबसे ज्यादा होगा क्योंकि डाइपोल मोमेंट जो होता है म्यू, वो बेसिकली बेटा Q into D, charge into distance between the charges का प्रोडक्ट होता है। तो हमें लगता है कि यार कार्बन और फ्लोरीन का बॉन्ड सबसे ज्यादा पोलर होगा तो वहां पर डाइपोल मोमेंट सबसे ज्यादा आएगा, पर ऐसा नहीं है। तो हमसे डाइपोल मोमेंट में बेटा दो ऑर्डर्स पर सवाल आता है। पहला, सबसे ज्यादा डाइपोल मोमेंट होता है C H three C L का, क्योंकि यहाँ पर, अ, चार्ज और डिस्टेंस, कार्बन और क्लोरीन का बॉन्ड भी लंबा होता है जिसकी वजह से ये वाला केस जीत जाता है। फिर होता है आपका सी एच थ्री एफ, फिर सी एच थ्री बी आर, फिर है सी एच थ्री आई।
तो एक तो आपको ये ऑर्डर डाइपोल मोमेंट का ध्यान रखना है कि क्लोरोमीथेन का डाइपोल मोमेंट फ्लोरोमीथेन से ज्यादा होता है। This order you have to, you have to remember, ठीक है। दूसरा जो एक और डाइपोल मोमेंट से सवाल आ जाता है बेटा, C H three C L chloromethane, dichloromethane, trichloromethane, tetrachloromethane, ठीक है। तो क्लोरोमीथेन का डाइपोल मोमेंट सबसे ज्यादा होता है, डाइक्लोरोमीथेन का उससे कम, ट्राइक्लोरोमीथेन का उससे कम, और C C L four carbon tetrachloride का तो डाइपोल मोमेंट जीरो होता है, ये नॉन पोलर होता है, ठीक है, नॉन पोलर होता है। तो दो चीजों का ध्यान रखना है बेटा, डाइपोल मोमेंट का ऑर्डर ध्यान रखना है, ठीक है। ये कुछ चीजें हैं जहां से इनमें सवाल आपको आता है। चलिए आगे बढ़ रहे हैं। सो बेटा अब हम स्टार्ट कर रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज, बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज। अब यहां से अब हम स्टार्ट करेंगे बेटा haloalkanes की प्रिपरेशन, ठीक है, एमओपी मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन, पहले haloalkanes के फिर haloarenes का। चलिए तो बेटा haloalkanes को हम प्रिपेयर कर सकते हैं। पहला मेथड है फ्रॉम अल्कोहल्स, और अल्कोहल्स में भी आप अलग-अलग तरीकों से प्रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। सो पहला तरीका है concentrated HCl in the presence of anhydrous ZnCl2, ठीक है। इस पूरे को, इस पूरे को हम क्या बुलाते हैं बेटा, this is called as your Lucas reagent. क्या बुलाते हैं बेटा, लूकास रिएजेंट, ठीक है। सो जब ROH अल्कोहल रिएक्ट करता है in the presence of concentrated HCl and anhydrous ZnCl2, तो हमें मिलता है RCl। क्या मिलता है, RCl, ठीक है। क्लोरोएल्केन मिलता है, क्लोरोएल्केन मिलता है, साथ में वाटर बनता है, वो साइड प्रोडक्ट है, मेरे लिए अभी वो मैटर नहीं कर रहा, ठीक है। लिखना हो तो लिख सकते हो, ठीक है, तुम बोलते हो तो मैं लिख देती हूँ। चलो अब इसमें इसको हम बेटा यहाँ पर एक टेस्ट भी होता है, लूकास टेस्ट। अब होता क्या है, जो haloalkanes होते हैं ये पानी में बहुत कम सोल्यूबल होते हैं, वेरी लेस सोल्यूबल। तो हम यहाँ पर बोलते हैं कि अगर आपका अल्कोहल, तो मैं यहाँ पे लिख रही हूँ, इसको एक लूकास टेस्ट भी बुलाते हैं, ठीक है, लूकास टेस्ट। तो लूकास टेस्ट जो होता है ये डिस्टिंग्विश करता है बिटवीन अल्कोहल्स, ये हम अल्कोहल्स चैप्टर में दोबारा कर देंगे। So order of reactivity of alcohols जो होती है बेटा वो होती है आपकी थ्री डिग्री, टू डिग्री, फिर वन डिग्री, ये ध्यान रखना है, ठीक है। टर्शरी अल्कोहल सबसे ज्यादा रिएक्टिव, उससे कम टू डिग्री, उससे कम वन डिग्री।
सो लूकास टेस्ट में बेसिकली क्या होता है, अगर प्राइमरी अल्कोहल है और आपने लूकास रिएजेंट डाला तो बेटा आरसीएल ही बनेगा, जो भी प्राइमरी अल्कोहल से प्राइमरी अल्काइल हैलाइड बनेगा, ये पानी में कम सोल्यूबल है। तो वन डिग्री अल्कोहल की रिएक्टिविटी इतनी स्लो होती है कि वहां पे टर्बिडिटी रूम टेम्परेचर पे भी नहीं आती, आपको हीटिंग के बाद आती है। टू डिग्री अल्कोहल की रिएक्टिविटी थोड़ी ज्यादा होती है, तो अगर आप टू डिग्री अल्कोहल को रिएक्ट कराते हो लूकास रिएजेंट के साथ तो टर्बिडिटी तीन से पांच मिनट बाद आती है। और थ्री डिग्री अल्कोहल भाई ऐसा धुन धुन रिएक्शन करता है, इतनी तेजी से रिएक्शन करता है कि तुरंत टर्बिडिटी अपीयर हो जाती है। टर्बिडिटी मतलब मिल्कीनेस आ जाता है, क्योंकि ये पानी में बहुत कम सोल्यूबल होता है। अगर कोई चीज पानी में सोल्यूबल नहीं है तो वो तैरती हुई टर्बिडिटी दिखाएगी, ठीक है। और बेटा इस प्रोसेस को जब आप पर्टिकुलरली कॉन्सेंट्रेटेड HCl use कर रहे होते हैं, this is also called as Groves process, Groves process, ठीक है। तो ये लूकास रिएजेंट हो गया, लूकास टेस्ट हो गया, which is used to distinguish between primary, secondary and tertiary alcohols. This I will repeat in next chapter also, alcohol phenol ether में। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं बेटा, अगर हम अल्कोहल का रिएक्शन कराते हैं NaBr in the presence of concentrated sulphuric acid, तो यहां पर बनेगा बेटा RBr, ठीक है, RBr साथ में बन जाता है आपका NaHSO4 और साथ में बन जाता है H2O, साथ में बन जाता है बेटा H2O। ये साइड प्रोडक्ट्स है। नेक्स्ट है, अगर हम अल्कोहल का रिएक्शन PCl5 के साथ कराते हैं तो यहां पर बनता है बेटा आपका RCl और साथ में बनता है आपका POCl3 और बन जाता है HCl, ठीक है, RCl POCl3 plus HCl। पर अगर आप अल्कोहल का रिएक्शन बेटा PCl3 के साथ कराते हो, बनता यहां भी RCl है, पर साइड प्रोडक्ट में यहां पर क्या बनता है बेटा H3PO3। क्या बनता है H3PO3। SOCl2 thionyl chloride जिसको बुलाते हैं हम, थायोनाइल क्लोराइड के साथ जब हम रिएक्शन कराते हैं बेटा यहां पे बनता है RCl, साथ में बनता है SO2 और HCl, ठीक है, SO2 and HCl। This is considered as a very good method क्योंकि दोनों जो साइड प्रोडक्ट होते हैं ये गैशियस होते हैं, उड़ जाते हैं, निकल जाते हैं। तो इस मेथड को इसीलिए अच्छा मेथड माना जाता है कि यहाँ से जो आप हेलो एल्केन क्लोरो एल्केन बना रहे हो आपको इजीली ऑब्टेन हो जाता है, क्योंकि साइड प्रोडक्ट में हमको ना कोई मेहनत नहीं करना पड़ता। हमें क्या मेहनत करना पड़ रहा है, साइड प्रोडक्ट खुद ही निकल रहा है, सेपरेशन कुछ करना नहीं है सच। इसी में अगर बेटा मैं थोड़ी सी आपको एक्स्ट्रा चीज बताऊं तो अगर हम थायोनाइल क्लोराइड का रिएक्शन के साथ रिएक्शन पिरीडीन की प्रेजेंस में कराते हैं, पिरीडीन की प्रेजेंस में, then it is called as your Darzens reaction. Darzens, D A R Z E N, Darzens reaction बुलाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है बेटा आपका रेड फॉस्फोरस और X2, तो यहां पर आपको मिल जाता है अपना आर एक्स, आर एक्स, या तो एक्स बेटा आपका ब्रोमीन होगा या आयोडीन होगा, ठीक है, आर एक्स। यहां तक बात क्लियर है। सो अल्कोहल से ही हमने अलग-अलग तरीके से अल्कोहल को ही अलग-अलग रिएजेंट से रिएक्शन कर रहे हैं, अलग-अलग तरह के आपके कंपाउंड्स बन जाते हैं, ठीक है। फ्लोरो और आइडो के लिए अलग मेथड्स आएंगे, क्लोरो और ब्रोमो एल्केन बनाना थोड़ा कह लो आसान होता है। चलिए सेकेंड मेथड की बात करें बेटा फ्रॉम हाइड्रोकार्बन। सो हम हाइड्रोकार्बन्स में दो मेथड से बनाते हैं। चलिए सो हाइड्रोकार्बन्स में पहले कर लेते हैं अपना, या समराइज कर देती हूँ ना, क्या बोलते हो। हाइड्रोकार्बन्स में हम दो मेथड से बनाएंगे, या तो अपना बनाएंगे बेटा, सो हाइड्रोकार्बन्स में हम दो जगह से दो मेथड से बना सकते हैं। We can either prepare from alkanes और we can prepare from alkenes, ठीक है। एल्केन्स वाला मैं एक साथ समराइज करूंगी। एल्केन्स में हम कैसे बनाते हैं बेटा, एल्केन्स में हम लगाते हैं अपना फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ठीक है। फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन का जो मैकेनिज्म लग रहा होता है, पर इसका मैकेनिज्म एज सच हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। सो, जैसे कि मीथेन है बेटा, और मीथेन का रिएक्शन हमने कराया क्लोरीन के साथ in the presence of sunlight, ठीक है। तो यहां पर क्या होगा बेटा, एक हाइड्रोजन हटेगा और हैलोजन आ जाएगा और आपको क्या प्रोडक्ट मिल जाएगा, C H three C L. क्या मिल जाएगा, C H three C L. बेटा अगर तो क्लोरीन एक्सेस में हुआ, आपके पास क्लोरीन की कमी नहीं है, ठीक है, तो यहां पर क्या होगी, सब्स्टिट्यूशन चलती रहेगी। C H three C L है, फिर क्लोरीन की कमी नहीं है तो वो दोबारा रिएक्ट करेगा C H two C L two, फिर दोबारा रिएक्ट करेगा C H C L three, और वो तब तक नहीं मानेगा जब तक वो सारी हाइड्रोजन मीथेन की नहीं हटा देगा, और फिर बनता है सी सी एल फोर। अगर एक ही सब्स्टिट्यूशन हुआ तो मोनो सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट बोलते हैं, दो बार सब्स्टिट्यूशन हुआ तो डाई सब्स्टिट्यूटेड बोलते हैं, इस तरह से, ठीक है। ये मोनो सब्स्टिट्यूटेड है।
अब जरा आप देखो, मैंने लिया बेटा प्रोपेन और इसका रिएक्शन कराया क्लोरीन के साथ in the presence of sunlight. अब बेटा प्रोपेन के अंदर मेरे पास दो तरह की कार्बन है। दो तरह की कार्बन कैसे है? ये वाली प्राइमरी, ये वाली भी प्राइमरी, इसके भी बगल में एक ही कार्बन है, इसके भी बगल में एक ही कार्बन है, इसके भी बगल में सी एच टू है, इसके भी बगल में सी एच टू है। तो ये दोनों कार्बन का नेचर सेम है, ए और ए। ये वाली कार्बन बेटा टू डिग्री है, तो इस कार्बन को हमने कैसा मार्क कर दिया, बी, ठीक है। प्राइमरी कार्बन पर जो हाइड्रोजन होते हैं that is called as primary hydrogen. Two degree carbon पे जो हाइड्रोजन होते हैं that is called as secondary hydrogen, ठीक है। तो अब बेटा यहाँ पर चाहे मैं इस ए का हाइड्रोजन हटा के क्लोरीन लगाऊं या इस ए का हाइड्रोजन हटा के क्लोरीन लगाऊं, मुझे सेम प्रोडक्ट मिलेगा, क्योंकि दोनों कार्बन का नेचर सेम है, दोनों कार्बन की हाइड्रोजन सेम है। तो यहाँ पे एक प्रोडक्ट क्या मिलेगा, C H three, C H two, C H two, C L, ठीक है। अगर क्लोरीन ने इसकी ये वाली हाइड्रोजन हटाई, मोनो सब्सटीट्यूटेड की बात कर रही हूँ, चाहे ये हाइड्रोजन हटे चाहे ये हाइड्रोजन हटे, बेटा आपको वन क्लोरोप्रोपेन मिलेगा। और दूसरा प्रोडक्ट क्या मिल जाएगा आपको, अगर बी वाली कार्बन का हाइड्रोजन हटा तो आपको क्या मिल जाएगा बेटा जी, क्या मिल जाएगा, टू क्लोरोप्रोपेन। क्या मिल जाएगा बेटा, टू क्लोरोप्रोपेन, ठीक है। जैसे जैसे कार्बन का नंबर बढ़ता है आपके प्रोडक्ट्स जो होते हैं वो एक से ज्यादा बनना स्टार्ट हो जाते हैं। So if you have more than two carbons in your alkane, तो यहाँ पर क्या होता है बेटा, आपको मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट मिलना स्टार्ट हो जाता है, जिसकी वजह से हम इस मेथड को बहुत यूजफुल नहीं मानते हैं। ठीक है, बहुत बढ़िया मेथड नहीं है, ठीक है। सेकेंड तरीका बेटा एल्कीन से बनाने का, तो एल्कीन से भी हम अलग-अलग तरीके से बनाते हैं, ठीक है। एल्कीन से क्या अलग-अलग तरीकों से बन सकता है, तो एल्कीन से बेटा हम तीन तरीकों से बनाते हैं। पहला तरीका है एडिशन ऑफ एच एक्स, पहला तरीका है एडिशन ऑफ एच एक्स। दूसरा होता है बेटा addition of X two, addition of X two. और तीसरा तरीका होता है बेटा एलाइलिक सब्स्टिट्यूशन। क्या होता है, एलाइलिक सब्स्टिट्यूशन, ठीक है। तो एल्कीन्स वाला एक एल्कीन लूंगी, उसी से सारे मेथड्स एक बार में रिवाइज कर लेंगे। देखो तुम, ऑर्गेनिक रिवाइज करना is a very uh, आसान तरीका। रिवाइज करना, अगर आपने चैप्टर अच्छे से कर रखा है, आप बेटा ऑर्गेनिक को फ्लो चार्ट में, मतलब मैं अगर तुम्हारी जगह होती और मैं इस चैप्टर को एक पेज में भी समराइज कर सकती हूँ, only one page I need for this, है ना। मतलब मुझे आप एक ए फोर शीट दे दो, मैं उसमें समराइज कर दूंगी। और ये आप भी कर सकते हो बेटा, ऑर्गेनिक इतनी आसान चीज है कि आप इसको एक पन्ने में समराइज कर सकते हो सारी चीजों का, है ना। बीच में आर एक्स रखा, एम ओ पी, उसी आर एक्स से उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज कर ली, हैलोअरीन बीच में रखा, एम ओ पी, उसी से आगे उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज कर दी। That's how we summarise, है ना। बट इसके लिए आपकी बेटा ऑर्गेनिक टिप्स पे होनी चाहिए। टिप्स पर कब होगी, कब होगी? जब तुम रिविजन रेगुलर करोगे, है ना। तो प्लीज अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे अच्छे नंबर आए board exams में, तुम एकदम टॉप कर जाओ, तो उसके लिए प्लीज बेटा रिवीजन रेगुलर करनी है, है ना। One chapter you need to revise at least चार से पांच बार, चार से पांच, मैं दो से तीन भी नहीं कहूंगी, मैं चार से पांच। और आप हर दिन का शेड्यूल फिक्स कर लो 45 टू 50 मिनट्स कि हमें इतने देर में ऑर्गेनिक रिवाइज करनी ही करनी है, हर दिन रिवाइज करें, है ना। आपको जहां बेटा haloalkanes haloarenes करने में एक टाइम पर एक घंटा या दो घंटा रिवीजन में लग रहा होगा, रिवीजन रेगुलर करते जाओगे, एक दिन ऐसा आ जाएगा आपको मुश्किल से 20 मिनट लगेंगे, क्योंकि आपको सब कुछ याद हो चुका होगा। पन्ने, अरे ये था, इसके बाद ये था, इसके बाद ये था, ऐसे याद हो जाती हैं चीजें, ठीक है। It's all about the power of revision कि आप कितना रिवीजन कर रहे हो। चलिए सो बेटा अल्कीन से समराइज करते हैं। सो, हमने ले लिया अपना ये अल्कीन, मैं अनसिमेट्रिकल ले रही हूँ, C H three C H double bond C H two, ठीक है। So I am taking propene. चलिए पहला रिएक्शन हम कराते हैं बेटा इसका एच एक्स के साथ, ठीक है, और H X can be H C L, H B R और एच आई, तीनों में से कोई सा भी हो सकता है, ठीक है। H X can be H C L, H B R, H I. पर ये चीज का आपको ध्यान रखना है बेटा कि यहां पर HF के साथ रिएक्शन नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि HF में हाइड्रोजन फ्लोरीन का बॉन्ड काफी स्ट्रॉन्ग होता है। सो, यहाँ पर जो रूल लग रहा है, अगर तो आपके पास कैसी एल्कीन है, it's an unsymmetrical alkene. कैसी है बेटा? अनसिमेट्रिकल एल्कीन है। सी डबल बॉन्ड सी के इधर इधर लेफ्ट राइट सेम नहीं है, इट्स डिफरेंट है ना। तो बेटा जब एच एक्स के साथ रिएक्शन होता है तो आपका कौन सा रूल लगता है? मार्कोनिकॉव्स रूल। कौन सा रूल लगता है? Markovnikov's rule. Markovnikov's rule क्या कहता है? एडिंग मॉलिक्यूल का जो नेगेटिव है, नेगेटिव पार्ट उस कार्बन पे जाता है विच कंटेन्स लेस हाइड्रोजन, ठीक है। तो that is your major product. Negative part goes to that molecule और goes to that carbon which contains less hydrogen. तो सी डबल बॉन्ड सी में बेटा इस कार्बन पर एक हाइड्रोजन है, इस पर दो हाइड्रोजन है। तो यहाँ पर जो आपका मेजर प्रोडक्ट है ना, मैं मेजर प्रोडक्ट लिख रही हूँ बेटा, ये हो जाएगा C H three C H, इस कार्बन पे लग जाएगा halogen, double bond will break into single, और इस कार्बन पर आ जाएगा बेटा एच टू था, एक और हाइड्रोजन लगेगा तो क्या हो जाएगा, एच थ्री हो जाएगा। अब तुम एच सी एल लगा रहे होगे तो यहाँ सी एल लग जाएगा, एच बी आर होगा तो इधर बी आर उधर एच, और इधर एच आई होगा तो इधर आई इधर एच, ठीक है। ये मेजर प्रोडक्ट है, major. Whatever I am writing this is the major product. चलिए दूसरा, अगर तो बेटा, अगर तो ये रिएक्शन अनसिमेट्रिकल एल्कीन की एच बी आर के साथ हो रही है in the present of peroxide, पहली बात तो एंटी मार्कोनिकॉव्स रूल सिर्फ एच बी आर के साथ ही लग पाता है, और एंटी मार्कोनिकॉव्स रूल के लिए बेटा परऑक्साइड होना जरूरी है क्योंकि वहां पर फ्री रेडिकल का मैकेनिज्म लगना होता है, ठीक है। तो परऑक्साइड जो होता है बेसिकली वो आपका हेल्प करता है to, uh, initiate the reaction to have a free radical, ठीक है। यहाँ से फ्री रेडिकल इनिशिएशन होती है। सो परऑक्साइड और एच बी आर है, अगर तुमको सवाल में एच सी एल और परऑक्साइड भी दे दिया ना तो भी बेटा मार्कोनिकॉव्स रूल है, एच आई और परऑक्साइड दे दिया तो भी मार्कोनिकॉव्स रूल है। सिर्फ एच बी आर और परऑक्साइड है ना तब तुमको ए एम रूल लगाना है, अदरवाइज नहीं लगाना, ठीक है। बात समझ आ रही है? नॉर्मल एच बी आर है और अनसिमेट्रिकल एल्कीन है, मार्कोनिकॉव्स रूल, पर एल्कीन एच बी आर और परऑक्साइड है, परऑक्साइड है, तब आप लगाएंगे बेटा एंटी मार्कोनिकॉव्स रूल, जो ऊपर वाले का उल्टा है, ऊपर वाले का उल्टा कर दो, यानी यहां पर क्या होता है, नेगेटिव पार्ट एडिंग मॉलिक्यूल का इस कार्बन पे जाएगा जिसपे ज्यादा हाइड्रोजन है, और पॉजिटिव इस पे जाएगा, यानी एच इस पे जाएगा, एक्स इस पे जाएगा। तो C H three C H two C H two B R. तो यहाँ पे बेटा आपका वन ब्रोमोप्रोपेन मेजर प्रोडक्ट होगा। क्या हो जाएगा, one bromopropane is your major product. Next बात कर रहे हैं बेटा B R two in the presence of CCl4, Br2 in the presence of CCl4, तो बेटा आपका क्या प्रोडक्ट बन जाएगा, double bond will break into single और दोनों कार्बन पर एक एक क्या ऐड हो जाएगा, Br, है ना। आपको यहाँ से विसिनल, विसिनल वाला है ना एडजेसेंट पे, विसिनल डाइहेलाइड बन जाता है। डबल बॉन्ड ब्रेक करेगा, एक Br इस पर, एक Br इस पर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं बेटा हम अब, ठीक है, Br2 at a high temperature of 700 से 800 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, बहुत हाई टेम्परेचर पे अगर ब्रोमीन दे रखा है, अब बेटा डबल बॉन्ड नहीं टूटेगा, ठीक है, सी डबल बॉन्ड सी के नेक्स्ट कार्बन एलाइलिक, यहाँ पे एलाइलिक सब्स्टिट्यूशन होगी, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा product C H two B R C H double bond C H two, है ना। अगर ब्रोमीन हाई टेम्परेचर पे दे रखी है बेटा तो डबल बॉन्ड नहीं टूटता, एलाइलिक फ्री रेडिकल बनता है जो ज्यादा स्टेबल होता है, जिसकी वजह से यहाँ पर आपकी एलाइलिक कार्बन की हाइड्रोजन हटकर Br आ जाता है। और अगर आपका इसका रिएक्शन रादर देन ब्रोमीन आपको ये दे रखा हो NBS, ठीक है, एन ब्रोमोसक्सिनामाइड, तो भी बेटा आपकी एलाइलिक ब्रोमिनेशन होती है, एलाइलिक सब्स्टिट्यूशन होगी, और यहाँ पे भी प्रोडक्ट आपका यही बनेगा, ठीक है। तो इन दोनों केसेस में हमने क्या करी है, एलाइलिक सब्स्टिट्यूशन। ब्रोमीन या क्लोरीन एट हाई टेम्परेचर हो या एनबीएस, एनबीएस तो बेटा आपका फेमस ही इसीलिए है एलाइलिक ब्रोमिनेशन के लिए, ठीक है। तो एल्कीन से अलग-अलग तरीकों से आप अपने अलग-अलग तरह के एल्काइल हैलाइड्स मतलब haloalkanes बना सकते हो, ठीक है। यहाँ पे मैंने एलाइलिक वाला बना लिया, यहाँ पे मैंने विसिनल डाइहेलाइड बना लिया, यहाँ पे हमने नॉर्मल एल्काइल हैलाइड बना लिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं बेटा, तीसरा मेथड है बाय हैलोजन एक्सचेंज। इसमें आपके दो रिएक्शन है। फर्स्ट आ जाता है फिंकलस्टीन। फिंकलस्टीन, फिंकलस्टीन तो मुझे लगता है अभी तक तुमको रट जाना चाहिए। फिंकलस्टीन में क्या होता है बेटा, अगर हम एल्काइल हैलाइड का रिएक्शन कराते हैं NaI के साथ in the presence of acetone और रिफ्लक्स कराते हैं। रिफ्लक्स का मतलब है बहुत देर तक, लंबे समय तक बॉइलिंग करते हैं। तो बेटा आर एक्स की जगह हैलोजन एक्सचेंज हो जाता है, ये आई उधर चला जाता है और N A X, N A X, ठीक है। दूसरा है आपका हैलोजन एक्सचेंज में ही बेटा स्वार्ट्स रिएक्शन, है ना। दूसरा नेम्ड रिएक्शन कौन सा आ जाता है बेटा आपका? Swarts reaction. So Finkelstein reaction particularly use होता है आइडो एल्केन्स बनाने के लिए and Swarts reaction particularly use होता है, ठीक है। आर एक्स, यहाँ पर एक्स बेटा आपका क्लोरीन या ब्रोमीन हो सकता है, ठीक है। और आपने रिएक्शन करा दिया, मैं या फिर आर बी आर ले लेती हूँ इस तरह से, रिएक्शन करा दिया आपने ए जी एफ के साथ, तो आपको बन जाएगा आर एफ साथ में ए जी बी आर, साथ में ए जी बी आर. तो फिंकलस्टीन आइडो एल्केन्स बनाने के लिए यूज होता है, स्वार्ट्स रिएक्शन फ्लोरो एल्केन्स बनाने के लिए यूज होता है। चलिए अब यहीं पर अगर हम बात करें बेटा तो ए जी एफ की जगह we can also use, we can also use H G two F two, S B F three और सी ओ एफ थ्री, ठीक है। स्वार्ट्स रिएक्शन ए जी एफ की जगह H G two F two, S B F three, C O F three इनके साथ भी हो सकती है, ठीक है। सो ये फिंकलस्टीन हो गया, ये स्वार्ट्स हो गया। तो हैलोजन एक्सचेंज से भी, क्योंकि आइडो और फ्लोरो बनाना थोड़ा मुश्किल है, तो हम इस तरीके से भी बना सकते हैं हैलोजन एक्सचेंज करके। चलिए और एक और तरीका है बेटा जिससे हम haloalkanes बना सकते हैं, that is your using the silver salt of carboxylic acid, and this is also again a named reaction. This is called as your Borodin Hunsdiecker reaction. इसमें हम क्या करते हैं बेटा, we take a silver salt of carboxylic acid, है ना, जैसे मैंने लिया ये silver salt of carboxylic acid, इसका रिएक्शन कराया ब्रोमीन के साथ in the presence of C C L four carbon tetrachloride. तो बेटा यहां पर क्या होता है, सी एच थ्री बी आर, ठीक है, एक बी आर सी एच थ्री के साथ लग जाता है, सी ओ टू निकल जाती है और साथ में बन जाता है ए जी बी आर, ठीक है। तो यहां पर आपको मिल गया ब्रोमोमीथेन।
ठीक है। तो ये अलग-अलग तरीके अल्कोहल से बना सकते हो, एल्केन से बना सकते हो फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन लगाकर, एल्कीन से अलग-अलग तरीकों से बना सकते हो, silver salt of carboxylic acid में बोरोडीन हंसडिकर रिएक्शन लगाकर भी आप बना सकते हैं। But this is a step down reaction. Step down समझ आता है बेटा, मेरे रिएक्टेंट में एक दो कार्बन थी, दो कार्बन, मेरे प्रोडक्ट में एक कार्बन है, कम हो गई ना, दो से एक कार्बन, तो इसको स्टेप डाउन रिएक्शन भी बुलाते हैं, ठीक है। तो ये अलग-अलग तरीके थे जिससे हम haloalkanes को बना रहे थे। अब हम बात करेंगे कि अब हम haloarenes को कैसे बना सकते हैं। सो haloarenes को बनाने के लिए बेटा पहला तरीका, फर्स्ट मेथड है, आप बेंजीन रिंग की डायरेक्ट क्या कर दे, हैलोजनेशन कर दे, ठीक है। Cl2 हो सकता है, you can use Br2 also, ठीक है, Cl2 और Br2 in the presence of, यहां पर बेटा मैंने एनहाइड्रस AlCl3 लिया है, ठीक है, और you can also use FeCl3। आप ब्रोमीन लोगे तो आपको जो यहाँ पर लेना पड़ेगा बेटा, जो भी कैटलिस्ट ले रहे हो या लुईस एसिड ले रहे हो, Br2 है तो you will take FeBr3, Cl2 ले रहे हो तो FeCl3। You can also use anhydrous AlCl3। तो ये जो लुईस एसिड होते हैं, इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट कंपाउंड्स होते हैं, ये क्या करते हैं, यहाँ से इलेक्ट्रोफाइल जनरेट कराते हैं। यहाँ पर जो आपकी रिएक्शन हो रही है that is electrophilic substitution reaction, ठीक है। मैं लिख भी देती हूँ ये कौन सी रिएक्शन हो रही है बेटा, ESR, electrophilic substitution reaction benzene की। तो यहां पर बेंजीन की एक हाइड्रोजन हटके बेटा Cl आ जाता है और साथ में बन जाता है HCl, ठीक है। दूसरा तरीका है, अगर आपके पास सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन है, जैसे कि हमारे पास टोलिन है, ठीक है, और इसका रिएक्शन हमने क्लोरीन के साथ कराया, ठीक है, in the presence of iron and dark, ठीक है। तो यहां पर अगेन बेटा इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होगी। टोलिन जो होता है वो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग होता है, तो यहां पर, यहां पर जो Cl है CH3 के, वो बेटा एक बार ऑर्थो पोजीशन पर लग सकता है और एक बार Cl कहां पर लग सकता है, CH3 के पैरा पोजीशन पर, ठीक है। तो दूसरा तरीका ये भी आप इससे भी बना सकते हो, बट ये सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन यानी टोलिन से हमने बनाया है। तो बेंजीन की डायरेक्ट हैलोजनेशन कर दोगे तो आपको मिल जाएगा, ठीक है, क्लोरोबेंजीन, ब्रोमोबेंजीन।
इसके अलावा बेटा टॉलीन से आप करोगे तो आपको ऑर्थो पे और पैरा पे क्लोरो लग जाता है टॉलीन के। तीसरा तरीका, तीसरा तरीका हम करेंगे बाय डाइजोनियम सॉल्ट्स, ठीक है। पर अपने को डाइजोनियम सॉल्ट भी तो बनाना सीखना है, तो डाइजोनियम सॉल्ट्स हम कैसे बनाते हैं जल्दी जल्दी देखना। सबसे पहले हम क्या करते हैं बेटा, अगर हमें बेंजीन से शुरुआत करनी है तो हम बेंजीन की क्या कराते हैं बेटा, nitration, concentrated H, H N O three plus concentrated H two S O four, तो हमें क्या मिलता है, नाइट्रोबेंजीन। अगर तो शुरू में ही नाइट्रोबेंजीन मिल गया तो, तो बहुत ही बढ़िया। डिपेंड करता है कि सवाल में वो आपसे कहाँ से शुरुआत करा रहा है। फिर हम एस एन एच सी एल की प्रेजेंस में नाइट्रोबेंजीन को रिड्यूस करते हैं और हमें क्या मिल जाता है, हमारा एनिलीन। यहाँ से, यहाँ से डाइजोनियम बनता है। अगर तो बेटा सवाल में यहीं से शुरुआत करा रहा है तो, तो उससे बढ़िया कुछ नहीं है, है ना, पर पेपर में डिपेंड करता है। तो हमें डाइजोनियम बनाने के लिए बेसिकली एनिलीन चाहिए। अगर ये दे रखा है डायरेक्ट तो बढ़िया, अगर बेंजीन दे रखा है तो बेंजीन से पहले नाइट्रोबेंजीन फिर एनिलीन बनाना है। अब इस एनिलीन का रिएक्शन जब हम कराते हैं NaNO2 plus HCl, ठीक है, NaNO2 plus HCl react करके बेटा ये HNO2 बनाते हैं, नाइट्रस एसिड, है ना। Zero to five degree Celsius ice bath होता है, 273 टू 278 केल्विन भी लिख सकते हो। तो आपको एक बहुत ही बहुत ही बेहतरीन कंपाउंड मिलता है, ठीक है। This is called as benzene diazonium chloride, ठीक है। डिपेंडिंग ऑन NaNO2 के साथ आप कौन सा एसिड ले रहे हो, आपको हम N2 plus X minus भी लिख देते हैं। यहां पर ये जो बना है that is benzene diazonium chloride, ठीक है। अब यहां से इस डाइजोनियम सॉल्ट से बेटा हम अलग-अलग तरह से आपके क्या बनाएंगे, अब haloarenes बनाएंगे, ठीक है। तो पहला तरीका ये था, दूसरा तरीका ये था, तीसरा डाइजोनियम से बनाएंगे, पर अभी हमने डाइजोनियम बनाना सीखा है, ठीक है। तो अब हम फ्लो चार्ट बना लेते हैं और फिर इसकी एमओपी कर लेते हैं। जहां तक सबको बात क्लियर है तो फिर हम बना ले जरा। चलिए, तो सेंटर में रख लेते हैं अपना बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट ही लेकर चल रही हूं मैं जनरल, है ना। चलो अब इससे बेटा अलग-अलग तरीके से बनाएंगे।
चलो पहला है, अगर हम इसका रिएक्शन कराते हैं copper Cu2Cl2 in the presence of HCl, है ना, Cu2Cl2 लिखा हो सकता है बेटा या CuCl लिखा हो सकता है, या फिर Cu2Br2 in the presence of HBr, Cu2Br2 की जगह बेटा CuBr भी लिखा हो सकता है। यहाँ पर कॉपर प्लस वन का सॉल्ट लेना है, किसका लेना है? कॉपर प्लस वन का। तो अगर आप Cu2Cl2 या CuCl ले रहे हो तो आपको मिल जाता है बेटा क्लोरोबेंजीन। CuBr, copper one का सॉल्ट ले रहे हो तो आपको मिल जाता है, आपको क्या मिल जाता है? ब्रोमोबेंजीन। ठीक है, क्या मिल जाता है? Bromobenzene. And this is called as your, this is called as your Sandmeyer reaction. क्या बुलाते हैं बेटा? Sandmeyer reaction. अगर बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड का रिएक्शन करके हम हैलोअरीन बना रहे हैं, क्लोरोबेंजीन या bromobenzene using copper plus one salt, है ना, यहाँ पर कॉपर प्लस वन सॉल्ट है तो सैंडमियर रिएक्शन। पर, पर अगर मैंने यहाँ पर कॉपर मेटल लिया है in the presence of HCl या कॉपर मेटल लिया है in the presence of HBr, ठीक है, यहां पे बनेगा अगेन, यहां पे भी बनेगा बेटा क्लोरोबेंजीन, यहां पे बनेगा ब्रोमोबेंजीन। पर अब जो रिएक्शन है, अब जो ये तरीका है, this is called as your, जल्दी बता दो गाइस कौन सा रिएक्शन है ये, कौन सा रिएक्शन हो जाता है बेटा आपका? गेटरमैन रिएक्शन, है ना। तो अगर कॉपर मेटल है in the presence of HCl या HBr तो गेटरमैन, कॉपर प्लस वन का सॉल्ट है तो सैंडमियर, ठीक है। चलिए अगर हम बेटा KI के साथ हीट करते हैं पोटेशियम आयोडाइड के साथ तो अपने को मिल जाता है आइडोबेंजीन। क्या बन जाता है? आइडोबेंजीन। बट ये कोई नेम्ड रिएक्शन नहीं है, है ना, इस रिएक्शन का कोई एज सच नाम नहीं है। चलिए नेक्स्ट बेटा, अगर हम रिएक्शन कराते हैं HBF4 के साथ, HBF4 के साथ पहले N2 plus and BF4 minus बनता है। फर्दर हीटिंग पर, फर्दर हीटिंग पर BF3 निकल जाता है, N2 निकल जाता है और, और तुमको मिल जाता है बेटा फ्लोरोबेंजीन। क्या मिल जाता है बेटा? फ्लोरोबेंजीन। एंड दिस मेथड जिसमें आप डाइजोनियम से फ्लोरोबेंजीन बनाते हो using HBF4, this is called as your Balz Schiemann reaction. देखो काफी नेम्ड रिएक्शन तुमने कर लिया है, फिंकलस्टीन करा, स्वार्ट्स कर लिया, शुरू में मैंने ग्रूव्स प्रोसेस बताया था लुकास रिएजेंट यूज करके, डार्सन प्रोसेस बताया था SOCl2 pyridine की प्रेजेंस में, सैंडमियर हो गया, गेटरमैन हो गया, बाल्स शाइमन रिएक्शन हो गया। तो काफी नेम्ड रिएक्शन कर लिए हैं आपने। यहां तक बात क्लियर है, आगे बढ़े बेटा। चलिए, सो, हमने एमओपी कर लिया haloalkanes का, haloarenes का। अब बात कर लेते हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज की। फिजिकल प्रॉपर्टीज बहुत आसान आसान सी हैं, ठीक है। पहला जो haloalkanes होते हैं बेटा, haloalkanes, ठीक है, they are very less soluble in water, they are very less soluble in water. Haloalkanes होते हैं वो पानी में बहुत ही कम सोल्यूबल होते हैं। क्यों? क्योंकि जो पानी के अंदर एच बॉन्डिंग है और जो haloalkanes के अंदर खुद की फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो काफी स्ट्रांग होती है। हेलोएल्केन की अपनी ए ए इंटरैक्शन, वाटर की अपनी बी बी इंटरैक्शन काफी स्ट्रांग होती है। इन दोनों को जब रिएक्ट कराया, रिएक्ट मतलब जब हमने हेलोएल्केन को पानी में डाला तो जो नई इंटरैक्शन बनती है हेलोएल्केन और पानी की वो इतनी बढ़िया नहीं होती है ना। एक ग्रुप है दोस्तों का, दूसरा ग्रुप है दोस्तों का, हमने कहा भाई तुम आपस में दोस्ती कर लो अब, तो वो कह रहे हैं नहीं भाई हम अपने में खुश है, ग्रुप ए, बी कह रहा है हम अपने में खुश हैं, हमें एक नया ग्रुप ए बी नहीं बनाना। तो यहाँ पर भी क्या होता है बेटा, हेलोएल्केन में जो अपनी इंटरैक्शन है, पानी में जो अपनी इंटरैक्शन है वो बहुत बढ़िया है। ये दोनों आपस में इतनी इंटरैक्शन कर नहीं पाते जिसकी वजह से नई इंटरैक्शन इतनी स्ट्रॉन्गर नहीं होती है एंड पानी में ये बहुत ज्यादा कम सोल्यूबल होते हैं, very less soluble in water. और हम बोलते हैं कि जो haloalkanes होते हैं they are, they are more soluble in, more soluble in organic solvents, ठीक है। दूसरी प्रॉपर्टी बेटा जो हमारे को सवाल आता है वो आ जाता है आपका बॉइलिंग पॉइंट से। तो बॉइलिंग पॉइंट के ना यार दो ही फैक्टर्स होते हैं जिनका तुम अगर जिंदगी में ध्यान रखोगे तो तुम बॉइलिंग पॉइंट के सवाल कर लोगे। पहला बॉइलिंग पॉइंट जो होता है बेटा that is directly proportional to molecular mass, जिसका मॉलिक्यूलर मास ज्यादा होगा वैंडरवॉल इंटरैक्शन ज्यादा होगी, बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगा। दूसरा है कि अगर आपके पास आइसोमेरिक कंपाउंड्स है, अब अगर कंपाउंड का मॉलिक्यूलर मास सेम है फिर कैसे डिसाइड करूं बॉइलिंग पॉइंट, तब हम देखते हैं बेटा ब्रांचिंग। जहां पे ब्रांचिंग ज्यादा होती है वहां पे बॉइलिंग पॉइंट कम होता है। So boiling point is directly proportional to molecular mass and inversely proportional to branching, ठीक है।
So for same alkyl group, अगर अपना आर सेम है, for same alkyl group boiling point का ऑर्डर क्या आ जाएगा बेटा? अगर अल्काइल ग्रुप सेम है तो आर आई का बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा, फिर आर बी आर, फिर आर सी एल और सबसे कम आर एफ। जैसे कि, जैसे कि अपने हमने एग्जांपल ले लिया C H three I, C H three B R, C H three C L and C H three F, ठीक है। अब बेटा मेरा अल्काइल ग्रुप सेम है तो 12 और 3 15, ये मॉलिक्यूलर मास फिक्स है, C H three, C H three, C H three, C H three fix है। आयोडीन का मास ज्यादा होगा तो इस ओवरऑल कंपाउंड का मॉलिक्यूलर मास ज्यादा होगा ना यार, है ना। अब मैं मॉलिक्यूलर मास बैठ के निकालूंगी तो नहीं, उसके लिए मुझे आयोडीन का मास चाहिए। इतना टाइम पेपर में कहाँ है अपने पे, तो हम कॉमन सेंस लगाएंगे, common sense which is not very common but still we will try to use it. <laughs> So यहाँ पर क्या है बेटा, सी एच थ्री आई, क्योंकि आयोडीन का मास ज्यादा होगा ब्रोमीन से, से क्लोरीन से, से फ्लोरीन से, तो आर आई का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा, फिर आर बी आर, फिर आर सी एल, फिर आर एफ, अगर एल्काइल ग्रुप सेम है तो, तो ठीक है। पहला फैक्टर। सेकंड पर चलते हैं, नोट्स मिल जाएंगे, नोट्स की टेंशन मत लेना। For same halogen but different alkyl groups, तो हम बोलते हैं भाई जैसे जैसे कार्बन एटम बढ़ेगा, number of carbon atoms increase, molecular mass बढ़ेगा और बॉइलिंग पॉइंट बढ़ता चला जाएगा, है ना। अब इसका एग्जाम्पल भी कर लें यार, तुम्हारे दिमाग में एकदम कंफ्यूजन की लहर दौड़ गई होगी, मैडम ने क्या लिख दिया इतना भारी भरकम। तो मैंने कहा अगर हैलोजन सेम है, C H three C L, C H three C H two C L, C H three C H two C H two C L और आगे भी चलता रहेगा। तो बेटा आप देखो मेरा हैलोजन का मास फिक्स हो गया, पर अब जैसे जैसे कार्बन का नंबर बढ़ेगा, या एक कार्बन या दो कार्बन या तीन कार्बन, कार्बन का नंबर बढ़ेगा तो कंपाउंड का मॉलिक्यूलर मास बढ़ेगा, मॉलिक्यूलर मास बढ़ेगा तो बेटा जी बॉइलिंग पॉइंट क्या करता जाएगा, इंक्रीज करता जाएगा। क्लोरोमीथेन से ज्यादा होगा क्लोरोइथेन का, उससे ज्यादा होगा क्लोरोप्रोपेन का, उससे ज्यादा होगा ब्रोमो, अ, ब्यू, मतलब क्लोरो कह रही हूँ, ब्रोमो कह रही हूँ, क्लोरोब्यूटेन का एंड सो ऑन, ठीक है। तो ये फैक्टर हो गया। तीसरा जो यहाँ पर सवाल आ जाता है बेटा वो आ जाता है मेल्टिंग पॉइंट पर, है ना।
So third I talk about the melting point, जिसमें haloarenes से सवाल काफी पूछा जाता है कि जो पैराडाइक्लोरोबेंजीन है, पैरा डाइक्लोरोबेंजीन, ठीक है, has higher melting point than ortho और मेटा आइसोमर। ऐसा क्यों है? पैराडाइक्लोरोबेंजीन का ऑर्थोडाइक्लोरोबेंजीन या मेटाडाइक्लोरोबेंजीन से मेल्टिंग पॉइंट क्यों ज्यादा है? ये काफी बार आया हुआ सवाल है, वाई? तो बेटा यहाँ पर क्या हो रहा है, मेल्टिंग पॉइंट is not, अब देखो अगर मैं तीनों कंपाउंड की बात करूं, पैराडाइक्लोरोबेंजीन, ऑर्थोडाइक्लोरोबेंजीन, मेटाडाइक्लोरोबेंजीन, इनमें सिर्फ क्लोरो की पोजीशन का ही तो फर्क है। ये हो गया अपना ऑर्थो और ये हो गया अपना मेटा। भाई मॉलिक्यूलर मास तो तीनों का सेम है, पोजीशन आइसोमर्स है one four, one two, one three, पर मेल्टिंग पॉइंट हम कह रहे हैं पैरा का क्यों ज्यादा होता है बेटा? वो इसीलिए ज्यादा होता है, पैराडाइक्लोरोबेंजीन के अंदर क्या प्रेजेंट होती है, it has symmetry, molecule काफी ज्यादा सिमेट्रिकल होता है, ठीक है। सिमेट्री होने की वजह से क्या होता है, ठीक है, because of symmetry it fits, it fits very well, it fits very well in crystal lattice and therefore has higher melting point. अब बेटा अगर स्ट्रक्चर जितना बढ़िया पैक होगा, जितनी अच्छी पैकिंग होगी उसकी, उसका मेल्टिंग पॉइंट उतना ज्यादा होता है। तो पैराडाइक्लोरोबेंजीन अपने क्रिस्टल स्ट्रक्चर के अंदर काफी अच्छे से पैक हो रखा होता है, है ना। अगर कोई गिफ्ट बहुत बढ़िया पैक हो रखा होता है तो उसको खोलने में तुमको काफी प्रॉब्लम होती है। तो अगर कोई स्ट्रक्चर, कोई कंपाउंड अच्छा पैक हो रखा होता है, अच्छे से पैकिंग हो रखी होती है, तो यहाँ पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा लगती है मेल्ट कराने में, and that is why this compound has higher melting point. और इसी के साथ लास्ट प्रॉपर्टी पर आ जाते हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज में, डेंसिटी, ठीक है। तो अगर हम बेटा डेंसिटी की बात करें तो अगर मैं डेंसिटी का ऑर्डर लूं तो अगर हम ये ले लें, एन का मतलब है नॉर्मल क्लोरो क्लोरोप्रोपेन, से ज्यादा डेंसिटी होती है ब्रोमोप्रोपेन से ज्यादा डेंसिटी हो जाती है आइडोप्रोपेन की, ठीक है, क्योंकि जैसे जैसे हैलोजन का मास बढ़ेगा डेंसिटी बढ़ेगी, डेंसिटी होता है मास अपॉन वॉल्यूम, तो जैसे जैसे हैलोजन का मास बढ़ रहा है डेंसिटी बढ़ती जाती है। डेंसिटी से आज तक सवाल नहीं आता, यहाँ पर जो सवाल आते हैं ना बेटा, एक तो वो इससे आते हैं मेल्टिंग पॉइंट वाले से, और जो आपको सवाल आते हैं वो बॉइलिंग पॉइंट से आते हैं, ठीक है। और भूले भटके अगर स्कूल वालों को कुछ नहीं मिलता तो वो ये भी पूछ लेते हैं कि why haloalkanes are very less soluble in water, ठीक है। चलिए, and with this we will start the chemical properties of haloalkanes, जिसमें इस चैप्टर की जान बसती है, ठीक है। तो बेटा अगर हम haloalkanes की केमिकल प्रॉपर्टीज की बात करें तो मेन तीन केमिकल प्रॉपर्टीज ये दिखाता है। The first is nucleophilic, मैंने छो-, सोचा था मैं शॉर्ट में लिख दूं, पर चलो पहली बार मैं पूरा लिख देती हूँ। न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, जिसको हम शॉर्ट में लिख देते हैं एनएसआर। सेकेंड केमिकल प्रॉपर्टी है बेटा इनकी एलिमिनेशन रिएक्शन, और तीसरी है रिएक्शन विद मेटल्स, ठीक है। haloarenes में भी तीन ही केमिकल प्रॉपर्टीज हैं, इनसे थोड़ी अलग है उनकी, ठीक है। तो बेटा हम पहली स्टार्ट करेंगे, पहली अपनी कौन सी हो जाएगी, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ही वही है। चलिए, सो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन की अगर हम बात करें तो पहले आसान भाषा में देखो होता क्या है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में, याद करो यार, ये अपना कार्बन और हैलोजन था, ठीक है। एक इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल आता है, न्यूक्लियोफाइल होता है बेटा न्यूक्लियस लविंग, जिसको, अ, पॉजिटिव चार्ज की चाहत होती है एकदम, ठीक है। न्यूक्लियोफाइल या तो नेगेटिवली चार्ज्ड होते हैं या न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स होते हैं, ठीक है, जिन पे लोन पेयर ऑफ प्रेजेंट हो electrons. So this is incoming nucleophile, ये आ रहा होता है। अब हमें पता है यार कार्बन और हैलोजन में ये पार्शियल नेगेटिव था, ये पार्शियल पॉजिटिव था। इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल क्या करता है, धुन आकर इस कार्बन पर अटैक करता है और ये निकल जाता है, ठीक है। सो अब मैकेनिज्म में फर्क आता है, वो अभी बाद में बात करते हैं। तो बेटा यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल लग जाता है आपका, और जो X है हैलोजन वो X minus की फॉर्म में निकल जाता है, वो इलेक्ट्रॉन लेकर निकल लेता है, ये न्यूक्लियोफाइल कार्बन के साथ एक नया बॉन्ड बना लेता है, ठीक है। और इसको हम बुलाते हैं लीविंग ग्रुप। जो छोड़ के जा रहा है उसको हम क्या बुलाएंगे, लीविंग ग्रुप बुलाएंगे, ठीक है। तो बेटा न्यूक्लियोफाइल अलग अलग तरह का होता है, क्योंकि बेसिकली सब्स्टिट्यूट ही तो हुआ, X की जगह न्यूक्लियोफाइल लग गया, सो इसको बुलाते हैं न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। न्यूक्लियोफाइल ने हैलोजन को हटाया, सब्स्टिट्यूट करा और उसकी जगह पर खुद आ गया, ठीक है। तो अलग अलग तरह की न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है, अलग अलग रिएक्शन से अल्काइल हैलाइड का अलग अलग न्यूक्लियोफाइल के साथ रिएक्ट करके तुम तरीके, मतलब बहुत तरीकों के कंपाउंड्स बना सकते हो, ठीक है। चलिए तो बेटा इसको फ्लो चार्ट की फॉर्म में करेंगे। पहला है, अगर हम अल्काइल हैलाइड की यानी हैलोएल्केन का रिएक्शन कराते हैं aqueous KOH, aqueous NaOH, silver hydroxide aqueous या मॉइस्ट सिल्वर ऑक्साइड, तो आपका ROH बन जाता है, ठीक है। साथ में KX, NaOH लिया तो NaX, silver hydroxide या सिल्वर मॉइस्ट सिल्वर ऑक्साइड लिया AgX, क्योंकि मॉइस्ट सिल्वर ऑक्साइड Ag2O पानी के साथ रिएक्ट करके, मॉइस्चर के साथ रिएक्ट करके अल्टीमेटली AgOH ही बना लेता है, ठीक है। तो यहाँ पर इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल होता है अपना OH माइनस, X को हटाता है, ROH बन जाता है, अल्कोहल मिल जाता है। चलिए, सो पोलैरिटी का ध्यान रखोगे तो तुमको ध्यान रहेगा, यहाँ पार्शियल पॉजिटिव, यहाँ पार्शियल नेगेटिव, नेगेटिव हटाएगा, पॉजिटिव के साथ जुड़ जाएगा। K plus S H minus में बेटा प्रोडक्ट बन जाता है आपका RSH, ठीक है, ये अल्कोहल है, थायोल है, और आपका KX बन जाएगा, ठीक है। R, अब देखो बेटा ये यहाँ पर ये न्यूक्लियोफाइल था, यहाँ पर ये न्यूक्लियोफाइल था, तो यहाँ पर आपको प्रोडक्ट मिल जाएगा R O R dash, ether बन जाता है, साथ में NaX। क्या बन गया यार, यहाँ पर ईथर, यहाँ पर क्या बना लिया था हमने, अल्कोहल। चलिए नेक्स्ट में बेटा Na plus X minus के साथ कंबाइन करके NaX बना लेगा और आपको मिल जाएगा R S R dash, R S R dash, ठीक है। चलिए अमोनिया के साथ जब रिएक्ट करता है तो बनता है RNH2, ठीक है।
R N H two और एच एक्स। एच एक्स क्योंकि अमोनिया एक्सेस में है तो एच एक्स क्या करता है, साइड प्रोडक्ट अमोनिया के साथ वापस रिएक्ट करके सॉल्ट बना लेता है। तो यहाँ पर बेटा सॉल्ट बन जाता है एन एच फोर एक्स का, ठीक है, अमोनियम सॉल्ट बन जाता है। और यहाँ पर आपको क्या मिल गया बेटा, अमीन मिल गया। क्या मिल गया, अमीन मिल गया। चलिए, अगर आर एक्स आई माइनस के साथ कर रहा है, है ना, एन ए आई हो सकता था तो हैलोजन एक्सचेंज हो जाएगी और तुमको क्या मिल जाएगा, R I plus X minus, है ना। फिंकलस्टीन रिएक्शन ही तो है, फिंकलस्टीन ही तो हो गया। शर्तें एक्स, फिर आयोडीन नहीं होना चाहिए, एक्स कैन बी क्लोरीन और ब्रोमीन। चलिए नेक्स्ट बात कर रहे हैं बेटा केसीएन के साथ, यहां से इंपॉर्टेंट चीजें आना स्टार्ट होती हैं, ये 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 और ये। अगर बेटा केसीएन के साथ रिएक्शन हो रहा होता है तो बनता है आरसीएन साइनाइड या नाइट्राइल भी बुलाते हैं, साथ में केएक्स। पर एजीसीएन के साथ होता है तो बेटा आइसोसाइनाइड बनता है। क्या बनता है, आइसोसाइनाइड बनता है। I hope ये चीज आपको शायद आती होगी, इससे सवाल भी आता है क्या होता है यार केसीएन कैसा कंपाउंड होता है बेटा, आयनिक। कैसा कंपाउंड होता है, आयनिक कंपाउंड। तो ये K plus और Cn minus में टूट जाता है। ये एम्बिडेंट न्यूक्लियोफाइल होता है, कार्बन की भी साइट अवेलेबल होती है, नाइट्रोजन की भी, पर क्योंकि कार्बन कार्बन बॉन्ड स्ट्रांग होता है तो ये कार्बन की साइड से जुड़ता है, नाइट्रोजन से नहीं जुड़ता। पर AgCN कैसा कंपाउंड होता है, it's a covalent compound. अब अगर ये कोवलेंट कंपाउंड है तो बेटा यहाँ पर नाइट्रोजन वाली साइट ही अवेलेबल होती है डोनेशन के लिए, यानी यहाँ से नाइट्रोजन की साइड से अटैक होता है। ये न्यूक्लियोफिलिक साइट की तरह बिहेव, मतलब ये न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करता है और आरएनसी आइसोसाइनाइड बनता है, ठीक है। सेम दुर्घटना यहाँ भी होती है, अगेन AgNO2 एक कोवलेंट कंपाउंड होता है, तो यहाँ पे भी नाइट्रोजन की साइट अवेलेबल होती है, ऑक्सीजन वाली लिंक कर रखी होती है, तो बेटा यहाँ पे बनता है RNO2 plus AgX। ध्यान रखना दोनों सिल्वर वालों में AgCNO चाहे AgNO2 हो, बेटा कहाँ से जुड़ रहा होता है, नाइट्रोजन वाली साइड से। यही सबसे आसान ट्रिक है जिससे आपको ध्यान रखना है। AgCN है तो RNC और AgNO2 है तो RNO2, दोनों जगह पे आपको नाइट्रोजन वाली जगह से जोड़ना है जहां सिल्वर है, ठीक है। और अगर KNO2 होता है which is again an ionic compound, तो यहां पर बनता है बेटा RONO, RONO, ठीक है।
चलिए अगर हम R dash C O O A G के साथ रिएक्ट कर रहे हैं बेटा, यहाँ ए जी प्लस, यहाँ माइनस, ठीक है, यहाँ पार्शियल प्लस, यहाँ पार्शियल माइनस, माइनस वाला प्लस के साथ जुड़ेगा और आपको मिल जाता है R C O O R dash साथ में ए जी एक्स, और यहाँ पर अपना प्यारा सा बन जाता है कंपाउंड एस्टर। क्या बन जाता है? एस्टर। और लास्ट है, अगर हम आर एक्स का रिएक्शन कराते हैं R dash two C U L I, तो यहाँ पे आर आर डैश, ठीक है, ये बाकी साइड प्रोडक्ट्स हैं, आपको यहाँ पर मिल जाता है अपना एल्केन। क्या मिल जाता है? एल्केन, ठीक है। तो अलग-अलग न्यूक्लियोफाइल के साथ रिएक्शन कराकर आप अलग-अलग तरह के कंपाउंड्स बना सकते हो। बात क्लियर है यहाँ तक? जल्दी बोल दो गाइस यार। चलिए नेक्स्ट स्टार्ट कर रहे हैं बेटा न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। ये तो सबको आ चुका होता है, रट चुका होता है, क्योंकि यहाँ से इतनी बार सवाल पूछा जाता है। तो हम क्या कहते हैं यार, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन दो तरह का होता है बेटा, S N one and S N two. Points में करते चलेंगे तो फटाफट फटाफट कर लेंगे। एस एन वन जो होता है बेटा, ये कैसा होता है? यूनिमॉलिक्यूलर। कैसा होता है? वन का मतलब ये होता है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन यूनिमॉलिक्यूलर, ये हो जाता है आपका बाइमोलिक्यूलर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। एस एन टू कैसा होता है बेटा? बाइमोलिक्यूलर, बाइमोलिक्यूलर। एस एन वन जो होता है बेटा, that is favoured in, that is favoured in, किसमें फेवर होता है ये? पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट में। किसमें फेवर होता है? पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट में, सच एज वाटर, ठीक है, और आपका अल्कोहल हो गया, एसिड हो गया, इन सब में फेवर होता है पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट में। और जो एस एन टू होता है, S N two that is favoured in polar aprotic solvent. Polar तो हो पर H plus देने लायक ना हो, polar aprotic solvent such as DMF, dimethyl formamide, DMSO, इस तरह के सॉल्वेंट में प्रेफर होता है, ठीक है। थर्ड पॉइंट भाई, अब जो इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट भाई, एस एन वन उल्टा, ये कितने स्टेप में होता है? शॉर्ट में लिखते हैं ना, एस एन वन बेटा उल्टा <coughs> It takes place in two steps. और SN2 उल्टा ये कितने स्टेप में होता है बेटा? It takes place in one step. ठीक है, ये दो स्टेप में होता है, ये एक स्टेप में होता है। चलो यहाँ पे पहला स्टेप वन क्या होता है? स्टेप वन, अगर आपका ये कोई अल्काइल हैलाइड है, ठीक है, मैं ज्यूम कर रही हूं अलग अलग अल्काइल हैलाइड्स है, तो पहला स्टेप जो होता है बेटा यहां पर वो कैसा स्टेप होता है? Slow step. और स्लो स्टेप अपना कैसा होता है? Rate determining step. तो पहले स्टेप के अंदर क्या होता है बेटा? फॉर्मेशन ऑफ, फॉर्मेशन ऑफ क्या होता है यहां पर? कार्बोकेटायन और X minus निकल जाता है। तो पहले स्टेप में कार्बन और हैलोजन का बॉन्ड टूटता है और यहां पर किसकी फॉर्मेशन होती है? कार्बोकेटायन की फॉर्मेशन होती है। ठीक है, सेकेंड स्टेप में क्या होता है बेटा? यहाँ पर अटैक ऑफ न्यूक्लियोफाइल होता है। सो, पहले स्टेप में किसकी फॉर्मेशन हुई? कार्बोकेटायन की फॉर्मेशन होती है। ठीक है, कार्बोकेटायन, तो इसीलिए हम बोलते हैं कि फिर कार्बोकेटायन की स्टेबिलिटी की बातें आ जाती हैं। So I will continue with this, पहले एस एन वन ही कर लेते हैं ना। फिर स्टेप टू की अगर हम बात करें बेटा, तो स्टेप टू में क्या होता है यहाँ पर? अब जो ये कार्बोकेटायन बनता है, सेकेंड स्टेप में क्या होता है आपका? Attack of nucleophile. Second step में क्या होता है बेटा आपका? Attack of nucleophile. और ये वाला स्टेप कैसा होता है आपका? Fast step. यहीं पे स्टीरियोकेमिस्ट्री की भी बात कर ले, कर ही लेते हैं ना लगे हाथ। अब यहाँ पर क्या होता है बेटा, न्यूक्लियोफाइल दोनों साइड से अटैक कर सकता है। न्यूक्लियोफाइल फ्रंट से भी अटैक कर सकता है, न्यूक्लियोफाइल बैक से भी अटैक कर सकता है, दोनों जगह से पॉसिबिलिटी होती है। और इसीलिए हम कहते हैं यहाँ पर जो प्रोडक्ट की पॉसिबिलिटी होती है, ठीक है, यहाँ पर अगर तो बेटा जहां पे हैलोजन था वही न्यूक्लियोफाइल लगा तो आपके कॉन्फ़िगरेशन का क्या हो जाता है? रिटेंशन, है ना, सेम ही तो रहा, जहां हैलोजन था वहीं अगर न्यूक्लियोफाइल लगा तो रिटेंशन, और अगर न्यूक्लियोफाइल बेटा बैक से आकर अटैक करा, है ना, तो आपके कॉन्फ़िगरेशन का क्या हो जाता है? इन्वर्जन।
क्या हो जाता है? इन्वर्जन। अगर दोनों बराबर बनते हैं तो रेसमिक मिक्सचर होता है, पर ज्यादातर देखा गया है कि इन्वर्जन वाला प्रोडक्ट ज्यादा होता है, रिटेंशन वाला कम होता है। न्यूक्लियोफाइल बैक से ज्यादा अटैक कर पाता है, फ्रंट से उसको थोड़ी सी हिंड्रेंस मिलती है, तो इसीलिए हम बोलते हैं इन्वर्जन वाला प्रोडक्ट नियरली मोर देन 50% होता है और रिटेंशन वाला 50% से थोड़ा कम होता है, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा पहले स्टेप में कार्बोकेटायन बनता है और सेकंड स्टेप में अटैक ऑफ न्यूक्लियोफाइल होता है। और क्योंकि पहला स्टेप मेरा रेट डिटर्मिनिंग स्टेप था, तो यहाँ पर जब हम रेट लिखते हैं तो rate is equal to rate constant into alkyl halide की कॉन्सेंट्रेशन पर ही तो डिपेंड करता है। तो यहाँ पर रेट जो होता है बेटा वो सिर्फ किस पर डिपेंड करता है, जो भी आपका स्टार्टिंग अल्काइल हैलाइड है उसकी कॉन्सेंट्रेशन पे। यानी यहाँ पर ऑर्डर भी वन होता है और मॉलिक्यूलरिटी भी कितनी होती है इस रिएक्शन की, वन होती है, ठीक है। और हमने बोला कि यहाँ पर रिएक्शन इंटरमीडिएट क्या बनता है बेटा, रिएक्शन इंटरमीडिएट, देखो यार एक जगह पर ही समराइज कर रहे हैं हम सारा। रिएक्शन इंटरमीडिएट क्या बनता है बेटा, यहाँ पर कार्बोकेटायन बनता है। यहाँ पर किसकी फॉर्मेशन होती है, कार्बोकेटायन की फॉर्मेशन होती है। ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी की बात करूं, ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी की अगर हम बात करें आर एक्स की, तो बेटा हम बोलते हैं कि थ्री डिग्री अल्काइल हैलाइड सबसे ज्यादा रिएक्टिव होता है, फिर टू डिग्री और फिर one degree for S N one. और वो इसीलिए क्योंकि कार्बोकेटायन थ्री डिग्री ज्यादा स्टेबल होता है, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री। बात क्लियर है, ठीक है। और अगर बेटा सेम are x है, सेम are x है तो आर आई की रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा, फिर आर बी आर, फिर आर सी एल, फिर R I, sorry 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 R F, है ना। जितनी आसानी से कार्बन हैलोजन का बॉन्ड टूटेगा उतनी आसानी से न्यूक्लियोफाइल सब्स्टिट्यूट करेगा, चाहे एस एन वन हो चाहे एस एन टू, दोनों में ये वाली कहानी सेम रहती है अगर सेम अल्काइल ग्रुप है तो, क्योंकि जितनी आसानी से कार्बन हैलोजन का बॉन्ड टूटेगा उतनी आसानी से न्यूक्लियोफाइल आकर लग जाता है। चलिए अब वापस जाते हैं एस एन टू पर। तो एस एन टू बेटा एक ही स्टेप में हो रहा होता है और यहाँ पर जो एक स्टेप होता है वो स्टेप ही आपका क्या होता है, तो सबसे पहले यहाँ पर क्या होता है, ये ले लेते हैं मैं यहाँ पर, इस तरह से रिप्रेजेंट कर रही हूँ, but I am taking methyl halide, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है बेटा, आपका न्यूक्लियोफाइल भी साथ में ही होता है और ये वाला स्टेप जो होता है, ये स्टेप कैसा होता है आपका, स्लो स्टेप होता है, ठीक है। स्टेप एक ही चल रहा होता है बट ये वाला स्लो हो जाता है। और यहाँ पर अब किसकी फॉर्मेशन हो रही होती है बेटा, ट्रांजिशन स्टेट की। किसकी फॉर्मेशन हो रही होती है, ट्रांजिशन स्टेट की। कार्बन और हैलोजन का बॉन्ड टूट रहा होता है और कार्बन और न्यूक्लियोफाइल का नया बॉन्ड है ना, पुराना रिश्ता टूटेगा तभी तो नया रिश्ता बनेगा। तो यहाँ पर कार्बन और हैलोजन का पुराना बॉन्ड टूट रहा होता है, न्यूक्लियोफाइल और कार्बन का नया बॉन्ड बन रहा होता है। अब यहाँ पर क्या होता है बेटा, न्यूक्लियोफाइल जो होता है ना वो बैक से आकर अटैक करता है। क्यों? उसे डर लग रहा होता है यार हैलोजन पे भी नेगेटिव चार्ज है, इस पे भी नेगेटिव चार्ज हो गया, लोन पेयर होंगे, इनमें भयंकर रिपल्शन होगा। कह रहा है यार मेरे को लड़ाई झगड़ा नहीं चाहिए, मेरे को रिपल्शन नहीं चाहिए। तो यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल क्या करता है बेटा, बैक से आकर अटैक करता है, क्योंकि उसको एक्स से कोई लड़ाई झगड़ा नहीं करना, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप होता है, तो ये अपनी क्या बनती है, यहाँ पर क्या बनता है बेटा, ट्रांजिशन स्टेट, जो बहुत ही अनस्टेबल होती है और ये बहुत जिसे कहते हैं ना फ्रैक्शंस ऑफ सेकंड्स के लिए जनरेट हो रही होती है इस रिएक्शन के अंदर। और फिर जब ट्रांजिशन स्टेट से नेक्स्ट स्टेप होता है आगे का, है ना, ये मैं बीच में पार्टीशन लाइन खींच रही हूं, तो ये वाला स्टेप बेटा फास्ट हो जाता है और यहाँ पर इस तरह से जो भी आपका OH नहीं लिखते हैं ना, व्हाटएवर न्यूक्लियोफाइल, ठीक है। सो यहाँ पर हम कहते हैं इन्वर्जन होता है कॉन्फ़िगरेशन का, बट वो तभी एप्लीकेबल है बेटा when you have an optically active compound, अगर कायरल कार्बन होता है, जब कार्बन के चारों ग्रुप्स अलग-अलग होते हैं। सो यहाँ पर हम बोलते हैं कि प्रोडक्ट का कैसा होता है, इन्वर्जन होता है। इसको हम वॉल्डन इन्वर्जन भी बुलाते हैं। तो SN2 के अंदर क्या होता है, न्यूक्लियोफाइल जो भी होगा वो हमेशा बैक से अटैक करेगा, तो हैलोजन जहां पर होता है न्यूक्लियोफाइल वहां नहीं आता, उसके ऑपोजिट साइड आता है। तो यहाँ पर हम बोलते हैं कॉन्फ़िगरेशन उल्टा, इन्वर्जन हो जाता है। इसके अलावा बेटा यहाँ पर क्योंकि स्टेप अपना पहले वाला था, ये वाला स्लो स्टेप था, इसमें न्यूक्लियोफाइल और अल्काइल हैलाइड दोनों की कॉन्सेंट्रेशन पर डिपेंड हो रहा होता है रेट। तो यहाँ पे आर एक्स की भी कॉन्सेंट्रेशन और न्यूक्लियोफाइल दोनों की कॉन्सेंट्रेशन पे डिपेंड करता है। तो यहाँ अपना ऑर्डर टू होता है और मॉलिक्यूलरिटी भी कैसी होती है, टू होती है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर बेटा रिएक्शन इंटरमीडिएट क्या बनता है, यहां पर रिएक्शन इंटरमीडिएट आपका होता है ट्रांजिशन स्टेट, ठीक है, transition state. Order of reactivity बेटा एस एन टू के लिए, एस एन टू के लिए ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी हो जाता है प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, और प्राइमरी से भी ज्यादा रिएक्टिव होता है methyl halide C H three X, है ना। वहां पर तो बिल्कुल जिसे बोलते हैं ना स्टेरिक हिंड्रेंस बिल्कुल नहीं होती, तो बेटा ये ऑर्डर यहां पर जो आता है वो स्टेरिक हिंड्रेंस की वजह से आता है। प्राइमरी में स्टेरिक हिंड्रेंस कम, मिथाइल हेलाइड में तो उससे भी कम होता है, ठीक है। जितना स्टेरिक हिंड्रेंस कम होगा, भीड़ कम होगी, न्यूक्लियोफाइल को बैक से आने में उतनी आसानी होती है। और ये वाला ऑर्डर बेटा सेम है, अगर आपके पास एल्काइल हेलाइड में एल्काइल ग्रुप सेम है, हैलोजन अलग अलग है, तो चाहे एस एन वन हो चाहे एस एन टू हो, दोनों में ये वाला ऑर्डर सेम होता है। वाई? Because जितनी आसानी से कार्बन हैलोजन का बॉन्ड टूटेगा, चाहे एस एन वन हो चाहे एस एन टू हो, न्यूक्लियोफाइल उतनी आसानी से आ पाता है। बात क्लियर है? So this is about your S N one, S N two and nucleophilic substitution reaction, जिससे आपको सवाल आ जाते हैं। इनमें मेन आपको रिएक्टिविटी ऑर्डर का ध्यान रखना होता है। चलिए, और उसमें भी यार यहाँ पे लिख देते हैं ना, इससे भी ज्यादा रिएक्टिव होता है मिथाइल हेलाइड। कल को कोई बोल दे मैडम ने तो ये ऑर्डर में मिथाइल हेलाइड लिखवाया ही नहीं था, है ना। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं बेटा एलिमिनेशन रिएक्शन की। तो एलिमिनेशन रिएक्शन जो यहाँ पर होता है, जो haloalkanes होते हैं वो बहुत आसानी से एलिमिनेशन रिएक्शन भी चले जाते हैं, पर एलिमिनेशन होने के लिए you need to have a base, a strong base, ठीक है, जो आपकी हाइड्रोजन को एब्स्ट्रैक्ट कर सके, प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट कर सके। सो, यहाँ पर मैं एक ही, या चलो थोड़ा सा, या ठीक है पहला वाला ही ले लेते हैं ना।
ठीक है, चलिए बेटा, अब जो आपका ये रिएक्टेंट है, इस रिएक्टेंट का नाम क्या हो जाएगा, जल्दी से सोचें। ठीक है, तो अगर मैं इस रिएक्टेंट की बात करूं तो ये अपना रिएक्टेंट है टू ब्रोमो ब्यूटेन। अब देखो, अगर तो आपकी reaction alcoholic KOH followed by heating दे रखा हो या ऐसे दे रखा हो C two H five O minus K plus और हीट दे रखा हो, ठीक है। अल्कोहलिक KOH में बेसिकली आपका जो अल्कोक्साइड होता है, इथॉक्साइड, वो बेस की तरह काम करता है। सो, यहाँ पर क्या होता है बेटा, देखो फंक्शनल ग्रुप जिस कार्बन पे है वो अल्फा, उसके बगल वाली बीटा, यहाँ पे भी कौन सी है, बीटा, ठीक है। तो अगर आपका नॉर्मल बेस है, नॉर्मल बेस है तो हम बोलते हैं कि जहां से मोर सब्सटीट्यूटेड एल्कीन बनेगी that will be your major product. More substituted alkene, देखो एक बार बी आर इधर से जाए, एच इधर से जाए, एक बार बी आर इधर से जाए, एच इधर से जाए, तो यहाँ पर दो प्रोडक्ट की पॉसिबिलिटी है, C H three C H two, मैं दोनों बना रही हूँ। एक बार बी आर यहाँ से उड़ाओ, एच इधर से उड़ा दो, तो क्या बन जाएगा बेटा, C H double bond C H two. और एक बार बी आर इधर से एच इधर से, तो क्या बन जाएगा, C H three C H double bond C H C H three. यही बनेगा ना बेटा। एक बार अगर बी आर इधर से जाएगा, एच इधर से जाएगा, तो C H three C H double bond C H C H three, ठीक है। इस रिएक्शन को हम ये भी बुलाते हैं, this is called as your dehydro halogenation या बीटा एलिमिनेशन भी बोलते हैं, क्योंकि यहां से बी आर यहां से एच जा रहा होता है, बीटा हाइड्रोजन एलिमिनेट हो रहा होता है। अब यहां पर बेटा वन ब्यूटीन या ब्यूट वन ईन जो होता है ये माइनर होता है, ये वाला ब्यूट टू ईन जो होता है ये मेजर होता है। और ये मेजर प्रोडक्ट हमने कहां से पता चला, this is as per, this is as per Saytzeff's rule. This product is as per Saytzeff's rule, जो कहता है कि भाई more substituted alkene major product होता है, ठीक है। तो यहाँ पर but one ene but two ene दोनों बनेगा, पर ब्यूट टू ईन मेजर होगा क्योंकि वो एल्कीन ज्यादा सब्सटीट्यूटेड है, ठीक है। इस सी डबल बॉन्ड सी पे दो सब्सटीट्यूशन है, सी डबल बॉन्ड सी पे बेटा एक ही सब्सटीट्यूशन है, तो more substituted alkene will be major product. पर अगर तुमको बेटा बेस दे दिया कोई बहुत भयंकर, ठीक है, कैसा बेस दे दिया बेटा? बल्की बेस, बल्की बेस दे दिया तो यहां पर उल्टा हो जाता है। बल्की बेस में क्या होता है? Less substituted alkene, less substituted alkene कैसी हो जाती है आपकी मेजर प्रोडक्ट, और मोर सब्स्टिट्यूटेड वाला जो एल्कीन था वो कैसा हो जाता है बेटा? माइनर प्रोडक्ट, उल्टा हो जाता है। ये एक स्पेशल केस होता है। सो ये NCERT में दे रखा है, इसका ध्यान रखना। नॉर्मली तो हम कहते हैं कि प्रोडक्ट आपका कौन से रूल के हिसाब से बनता है जब एल्कीन्स में एलिमिनेशन हो रहा होता है, the product is as per Saytzeff rule की जहां पे एल्कीन ज्यादा सब्स्टिट्यूटेड होगी वो मेजर प्रोडक्ट होगा। पर बल्की बेस में उल्टा हो जाता है, क्योंकि बल्की बेस में क्या होता है, लेस हिंडर्ड साइड से प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट होता है, ठीक है। तो ये यहाँ से H निकाल के ज्यादा खुश होता है, तो यहाँ से H, यहाँ से Br निकलता है, एंड लेस सब्स्टिट्यूटेड एल्कीन उस केस में क्या हो जाता है, मेजर। तो यहाँ पर ये मेजर है, पर वहां पर वो मेजर है। वहां पे ब्यूट टू ईन मेजर है जब नॉर्मल बेस है, पर बल्की बेस में ब्यूट वन ईन मेजर है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं बेटा रिएक्शन विद मेटल्स। तो रिएक्शन विद मेटल्स में अलग-अलग तरह से रिएक्शन हो जाती है, जैसे कि अगर आप आरएक्स का रिएक्शन मैग्नीशियम मेटल के साथ करा दो इन दी प्रेजेंस ऑफ भाई ड्राई ईथर, बेटा यहाँ पे पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए, बिल-, मतलब नॉट इवन ट्रेसेस, तो आपको मिल जाता है आर एम जी एक्स, जहां पे यहाँ पे पॉजिटिव होता है और कार्बन पे negative, and this is called as your Grignard's reagent, ठीक है। अगर ट्रेसेस में भी मॉइस्चर हुआ ना तो ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट क्या करता है बेटा, पानी के साथ रिएक्ट करके एल्केन बना लेता है, आर एच बन जाता है। अगर इसको कहीं से भी प्रोटॉन मिल गया, ठीक है, तो ये क्या करता है, भागता हुआ हाइड्रोलाइज हो जाएगा। इसीलिए जब हम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट प्रिपेयर कर रहे होते हैं ट्रेसेस ऑफ मॉइस्चर भी नहीं होना चाहिए, नथिंग नथिंग, ठीक है। चलिए सेकेंड है बेटा, अगर हम आर एक्स का रिएक्शन एल आई के साथ कराते हैं In the presence of again dry ether तो आपको मिल जाता है आर एल आई, साथ में बन जाता है एल आई एक्स, बैलेंस करने के लिए इधर आ जाएगा टू, ठीक है। तो अगर ऐसे कंपाउंड जिनमें मेटल और कार्बन का बॉन्ड होता है इनको बुलाते हैं बेटा ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड्स। एंड थर्ड तो is a very popular reaction. तो अब हम एक नेम्ड रिएक्शन और कर रहे हैं, वुर्ट्ज़ रिएक्शन, जो इलेवेंथ में थी वैसे। तो अगर बेटा आपका आर एक्स सोडियम मेटल के साथ रिएक्ट करता है एक और आर एक्स का मॉलिक्यूल, ठीक है, in the presence of dry ether, क्योंकि अगर मॉइस्चर हुआ तो सोडियम इतना रिएक्टिव मेटल है कि वो मॉइस्चर के साथ रिएक्ट कर लेगा। तो यहां से बेटा NaX निकल जाता है और NaX के कितने मॉलिक्यूल निकल जाएंगे, दो, और आपका आर आर बन जाता है, एल्केन बन जाता है, ठीक है। So this is Wurtz reaction. So metal के साथ रिएक्ट करके ग्रिग्नार्ड बना सकते हैं, अनदर ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड बना सकते हैं, वुर्ट्ज़ रिएक्शन लगाकर एल्केन बना सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं बेटा haloarenes की। तो haloarenes जो होते हैं वो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन आसानी से नहीं जाते भाई, ये इतने दुखी हैं, इतने दुखी और ये क्यों दुखी होते हैं, इसके कुछ कुछ रीजंस होते हैं। तो जल्दी जल्दी से समझना क्योंकि ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है जो पूछा जाता है। haloarenes में पहला चीज क्या होता है बेटा, कार्बन जो होती है वो sp2 hybridised होती है, ठीक है। sp2 hybridise में क्या होता है, परसेंटेज एस कैरेक्टर ज्यादा होता है, यहाँ पर 33.33% एस कैरेक्टर होता है, ठीक है। परसेंटेज एस कैरेक्टर ज्यादा होने की वजह से कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ जाती है। अब कार्बन अगर इलेक्ट्रोनेगेटिव हो गया, हैलोजन भी इलेक्ट्रोनेगेटिव था, आपस में लड़ मर रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन तू ज्यादा ट्रैक करेगा या मैं ज्यादा ट्रैक करूंगा। तो यहां पर क्या होता है, कार्बन और हैलोजन का बॉन्ड, ठीक है, ये वाला कार्बन और हैलोजन का बॉन्ड बेटा एक तो लेस पोलर हो जाता है, पोलैरिटी यहाँ पर बहुत ज्यादा होती नहीं है क्योंकि कार्बन कह रहा है मैं भी इलेक्ट्रॉन खींचूंगा, हैलोजन कह रहा है मैं भी इलेक्ट्रॉन खींचूंगा, तो लड़ रहे होते हैं। दूसरा क्या होता है बेटा, यहाँ पर रेजोनेंस हो रहा होता है। रेजोनेंस होने की वजह से यहाँ पर कार्बन और हैलोजन के बॉन्ड में कैसा कैरेक्टर आ जाता है, partial, partial double bond character आ जाता है। और वो किसकी वजह से आ जाता है बेटा, ड्यू टू रेजोनेंस।
अब अगर बॉन्ड डबल बॉन्ड जैसा हो गया तो कार्बन और हैलोजन का बॉन्ड टूटेगा नहीं, टूटेगा नहीं तो न्यूक्लियोफाइल आएगा कहाँ से, सब्स्टिट्यूट कैसे करेगा इस हैलोजन को? तो because carbon halogen bond becomes less polar और शॉर्ट हो जाता है, क्योंकि डबल बॉन्ड सिंगल की बजाय पार्शियल डबल बॉन्ड आ रहा है, स्ट्रॉन्ग हो रहा है। अब बेटा अगर ये बॉन्ड आसानी से टूटेगा नहीं तो न्यूक्लियोफाइल आएगा नहीं, ठीक है। पहला रीजन, दूसरा हो गया। तीसरा हम कहते हैं कि जो न्यूक्लियोफाइल होता है वो न्यूक्लियस लविंग होता है, उसको बेंजीन का जो ये पाई का इलेक्ट्रॉन क्लाउड होता है ये रिपेल करता है, कह रहा चल चल भाग, तू भाग भाई, हम पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, हम तेरी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी से क्या करेंगे। तो यहाँ पर ये जो पाई के इलेक्ट्रॉन क्लाउड की डेंसिटी और जो न्यूक्लियोफाइल के इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, इनमें रिपल्शन होता है। So the incoming nucleophile is repelled by the pi electron density of benzene ring. और चौथा होता है बेटा कि अगर haloarenes न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन गए तो एस एन वन से कभी नहीं जाएँगे, क्योंकि एस एन वन अगर जाना है तो कार्बन और हैलोजन का बॉन्ड टूटेगा। पहले स्टेप में तो यही था ना, कार्बोकेटायन बनता था, और जो फिनाइल कटायन होता है, कार्बोकेटायन होता है, ये हाईली कैसा होता है, अनस्टेबल होता है। तो ये न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन प्रेफर ही नहीं करती, और अगर गई भी तो एस एन वन से तो कतई नहीं जाएँगी, एस एन टू से फिर भी एक बार को सोच सकते हैं। तो यहाँ पर हम बोलते हैं कि haloarenes जो होते हैं they do not undergo nucleophilic substitution reaction easily, ठीक है। haloarenes की बात कर रहे हैं, है ना। Haloarenes do not undergo nucleophilic substitution reaction easily, ठीक है, ठीक है, they undergo nucleophilic substitution reaction in extreme conditions. बेटा अगर तुम बहुत ही विगरस कंडीशंस कर दो ना, तब जाकर हाई टेम्परेचर, हाई प्रेशर और हीट, मतलब हाई टेम्परेचर पे हीट कर रहे हो, हाई प्रेशर दे रहे हो, तब जाकर इनमें कहीं रिएक्शन होती है। पर ठीक है, तो एक तो बॉन्ड स्ट्रांग हो गया था रेजोनेंस की वजह से, डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ गया था, टूटता नहीं है, इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल को अट्रैक्शन भी नहीं मिल रही होती, बहुत परेशानियाँ आ रही होती है। तो यहाँ पर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन प्रेफर ही नहीं होता एज सच। पर देखा गया कि अगर हम अगर हम हैलोअरीन में नाइट्रो ग्रुप इंट्रोड्यूस कर दे, however by introducing one or more electron withdrawing group at ortho और पैरा पोजीशन, ठीक है, अब हमने दो नाइट्रो लगा दिए और अब हमने तीन नाइट्रो ग्रुप लगा दिए। ओए होए होए बेटा, जैसे ही आप इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगाते हो ना, तो रिएक्शन की कंडीशन माइल्ड होना स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप रिंग से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी खींचेगा। जब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी खींचेगा तो यहाँ पर थोड़ी कंडीशन आसान होने लगती है। तो जैसे यहाँ पर एक्वस NaOH और आपका 170 डिग्री सेल्सियस के अराउंड पर हीट होता है, ठीक है। यहाँ पर एक्वस NaOH होता है और 95 डिग्री सेल्सियस के अराउंड होता है, और यहाँ पर तो गर्म पानी के साथ ही रिएक्शन हो जाता है और Cl हटकर यहाँ बन जाता है 2 नाइट्रोफिनॉल, यहाँ Cl हटकर OH आ जाता है। तो आप देख रहे होगे बेटा टेम्परेचर जो है ना आपका, उसकी कंडीशन माइल्ड होती गई है, है ना। तो however by introducing one or more electron withdrawing group at ortho और para position, nucleophilic substitution reaction आसान हो जाता है, आसान हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर पहले एक्वस NaOH होता है, फिर हाइड्रोलिसिस होती है, ठीक है। और बेटा this is called as 2,4,6 trinitrophenol, ये हम फिनॉल चैप्टर में दोबारा पढ़ेंगे, पिक्रिक एसिड भी बुलाते हैं इसको। तो जैसे ही इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगाए बेटा, मेटा पे लगाने का कोई फायदा नहीं मिलता, लगाने का फायदा तभी है जब आप ऑर्थो या पैरा पर लगाओ, ठीक है। मेटा पे लगा के हमें कोई एज सच फायदा नहीं मिल पाता। तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हो जाता है पर मुश्किल से होता है, पर अगर आप कोई इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा दो तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन थोड़ा आसान हो जाता है। और मैं तीन नाइट्रो ग्रुप लगाया तो और आसान हो चुका है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें तो बेटा ये इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन आसानी से चले जाते हैं, पर हम बोलते हैं क्योंकि haloarenes में, क्योंकि haloarenes में बेटा दो इफेक्ट हो रहे हैं, ठीक है। एक तो आपका रेजोनेंस हो रहा है, रेजोनेंस होने की वजह से ये बेंजीन रिंग के अंदर नो डाउट इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देते हैं और नेगेटिव चार्ज जो रिंग में आता है वो ऑर्थो पैरा पर आता है, ठीक है। तो हम बोलते हैं कि जो haloarenes होते हैं, haloarenes जो होते हैं ये कैसे होते हैं? थोड़े डीएक्टिवेटिंग होते हैं, they are deactivating. ठीक तो चल रही थी स्पेलिंग, एकदम से लड़खड़ा गई। So they are deactivating towards electrophilic substitution reaction. और वो इसीलिए होता है बेटा क्योंकि haloarenes के अंदर रेजोनेंस के साथ साथ माइनस इंडक्टिव इफेक्ट भी लग रहा होता है। सो हैलोजन्स क्या करते हैं, no doubt lone pair donate होने की वजह से बेंजीन रिंग में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जाती है, पर साइमल्टेनियसली हैलोजन अपनी फितरत से बाज नहीं है, है ना, फितरत अपनी दिखाता है, उसका काम है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी छीनने का, तो ये थोड़ी बहुत इलेक्ट्रॉन डेंसिटी छीनने की भी कोशिश कर रहा होता है, जिसकी वजह से हम बोलते हैं they are deactivating towards electrophilic substitution reaction. ये चले तो जाते हैं पर बहुत ज्यादा खुश नहीं, मतलब बेंजीन रिंग ज्यादा खुश है अकेले जाकर रादर देन यहाँ पर। और हम बोलते हैं बेटा ये इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में कैसे डायरेक्टिंग होते हैं, ऑर्थोपैरा डायरेक्टिंग होते हैं, यानी जो भी न्यूक्लियो सॉरी जो भी इलेक्ट्रोफाइल आएगा वो या तो हैलोजन के ऑर्थो पोजीशन पर लगेगा या पैरा पर लगेगा, ठीक है। तो अब समराइज कर लेते हैं, ये मैं ले रही हूँ क्लोरोबेंजीन और इसकी अलग अलग इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करा रहे हैं। पहला, अगर आप क्लोरोबेंजीन का रिएक्शन कराते हो क्लोरीन के साथ, यानी हैलोजनेशन, या ब्रोमीन भी ले सकते थे, तो बेटा आपको प्रोडक्ट में क्या मिलेगा, ध्यान से देखना, ध्यान से, है ना। एक बार Cl ortho पर आ जाएगा, जो नेक्स्ट Cl आएगा, जो इलेक्ट्रोफाइल आएगा, Br लोगे तो Br आ जाएगा और आपका पैरा पर आ जाएगा। पैरा वाला बेटा आपका मेजर होता है, ऑर्थो वाला माइनर होता है। चलिए, अगर हम कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्शन करा रहे होते हैं बेटा, तो यहाँ पे नाइट्रेशन हो जाती है, तो एक बार Cl के ऑर्थो पोजीशन पर नाइट्रो आ जाएगा और एक बार Cl के पैरा पोजीशन पर नाइट्रो आ जाएगा। <coughs> पैरा वाला कैसा हो जाएगा, मेजर, ऑर्थो वाला माइनर, है ना। अंडरस्टूड है, मैं लिख नहीं रही हूँ, जो मेजर है वो लिख रही हूँ। तो बेटा ये वाली रिएक्शन कौन सी हो जाएगी, this one is your nitration, ठीक है। जब सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्शन हो रहा है तो हम बुलाते हैं सल्फोनेशन। कौन सी है बेटा, सल्फोनेशन। यहां पर प्रोडक्ट क्या बनता है, जो ग्रुप आता है एक बार ऑर्थो पर लग जाएगा SO3H और एक बार, एक बार बेटा जी कहां पर लग जाएगा, पैरा पे, ठीक है। ये हो जाएगा one two two chlorobenzene sulphonic acid, वो हो जाएगा four chlorobenzene sulphonic acid. This is major. चलिए नेक्स्ट है बेटा, अगर हमने C H three C L के साथ रिएक्शन करा in the presence of anhydrous A L C L three, ये है आपकी फ्रिडल क्राफ्ट एल्काइलेशन, शॉर्ट में लिख रही हूं समझ जाना। और प्रोडक्ट क्या बनेगा, एक बार Cl के ऑर्थो पर सी एच थ्री, क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल सी एच थ्री प्लस का जनरेट होता है, और एक बार Cl के पैरा पोजीशन पर क्या आ जाएगा बेटा, C H three, and this will be your major product, ठीक है। और अगर हम C H three C O C L के साथ कराते हैं तो this is called as Friedel Craft acylation. तो बेटा एक बार Cl के ऑर्थो पर सी ओ सी एच थ्री और एक बार Cl के पैरा पर सी ओ सी एच थ्री, और ये वाला प्रोडक्ट आपका कैसा हो जाएगा, मेजर, ठीक है, सिमेट्री की वजह से। तो बेटा मैंने एक रिएक्टेंट से सारी इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन एक फ्लो चार्ट में समराइज कर दी है। बहुत बढ़िया तरीके से मुझे लगता है आपकी यहाँ पर रिवीजन हो गई होगी, है ना। दुआओं में तो मुझे याद रख सकते हो, है ना, you can thank me later. <laughs> Just kidding. Last कर रहे हैं बेटा haloarenes की chemical property, reaction with metals. So the first reaction, वहां पे haloalkanes में बेटा वुड्स रिएक्शन होता है, यहां पर होता है आपका फिटिग रिएक्शन। फिटिग रिएक्शन में क्या होता है, अगर आप, मैं इस तरह से ले रही हूं, वहां पे हम हेलो एल्केन लेते हैं, यहां पर हम haloarene के दो मोल्स ले रहे हैं। Again in the presence of dry ether, ठीक है, फिर से वही सारी कहानी यार, यहां से Cl, यहां से Na, यहां से Cl निकल जाएगा। और बेटा यहाँ पे प्रोडक्ट बहुत ही खूबसूरत, वहां पे आर आर बनता है, यहाँ ए आर ए आर बनता है और साथ में NaCl निकल जाएगा। और बेटा जी इस बेहतरीन कंपाउंड को क्या बुलाते हैं, बाईफिनाइल। ये बहुत बार पूछा जाता है, मैं पहले ही बता रही हूँ इस चैप्टर में जितने भी नेम्ड रिएक्शन है वेरी इंपॉर्टेंट। ये हो गया फिटिग रिएक्शन। अब बेटा दोनों को मिक्स कर देंगे, यानी एक वुड्स लगाएंगे और एक फिटिग लगाएंगे। तो वुड्स में हम क्या लेते हैं बेटा, वुड्स में रिएक्टेंट क्या होता है, आर एक्स, ठीक है। तो मैं अब की बार क्या कर रही हूं, अल्काइल हैलाइड ले लिया C H three C L, दो सोडियम के मोल्स, और फिटिक लगाना है तो एक मेरे को एरोमेटिक लेना पड़ेगा, हैलोअरीन लेना पड़ेगा, ये ले लिया क्लोरोबेंजीन। बस देखो कितनी धुंधुन रिएक्शन हो रही है एकदम। ड्राई ईथर, प्रोडक्ट क्या बन जाएगा बेटा बेहतरीन, बेंजीन पर क्या लग जाएगा सी एच थ्री और निकल जाएगा एन ए सी एन, है ना। अब बेटा सी एच थ्री की जगह कोई और अल्काइल हैलाइड भी हो सकता है, तो ये हो गया, यहां पर जो हमने बनाया है ये क्या हो गया आपका टॉलीन। तो एक करा वुड्स, एक करा फिटिक, नेक्स्ट हो गया वुड्स फिटिक, ठीक है। चलो तीसरा रिएक्शन है बेटा जो आपके हैलोअरीन्स हैं, ये कोई नेम्ड रिएक्शन नहीं है। They can also react with your magnesium metal. तो यहां पे भी बेटा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बिल्कुल बन सकता है। वहां आर एम जी एक्स बना था, यहां पर क्या बन जाएगा आपका A R M G X, है ना, A R aryl M G X. तो यहां पे भी आपका क्या बन जाएगा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में बेटा it can be aryl, it can be alkyl. चलो और लास्ट एक और नेम्ड रिएक्शन कर रहे हैं, उलमान रिएक्शन। कौन सी रिएक्शन? उलमान रिएक्शन, जो आपकी फिटिक से ही मिलती जुलती है, बस बहुत थोड़ा सा फर्क होता है। तो उलमान रिएक्शन में क्या होता है बेटा, हम लेते हैं आइडोबेंजीन, ठीक है, ओहो, ठीक है, आइडोबेंजीन लेते हैं, बनता यहाँ पे भी बाइफिनाइल ही है, ठीक है, होता यहाँ भी ड्राई ईथर है, प्रोडक्ट में बनेगा यहाँ पे भी बाइफिनाइल और साथ में बन जाता है बेटा C U two I two. बस साइंटिस्ट यही खेलते रहते हैं ना, नाम अलग, रिएजेंट अलग कर दिया थोड़ा सा, नाम में फर्क। वहां सोडियम मेटल था, यहाँ कॉपर मेटल था, तो वो फिटिक था, ये उलमान हो गया। चलिए इसी के साथ बेटा लास्ट टॉपिक पे आ रहे हैं पॉलीहैलोजन कंपाउंड्स। इसमें मैं बहुत ज्यादा कुछ नहीं बता रही, क्यों? क्योंकि ये सब कुछ थ्योरी है, तो यहाँ पर आप NCERT से रीडिंग कर सकते हो। पॉलीहैलोजन कंपाउंड्स में बेटा पहला जो NCERT में कंपाउंड दे रखा है वो है C H two C L two.
डाइक्लोरोमीथेन जिसको मिथिलीन क्लोराइड भी बुलाते हैं। सेकंड दे रखा है NCERT में C H C L three chloroform. Third दे रखा है C H I three iodoform. Fourth दे रखा है बेटा C C L four carbon tetrachloride. Fifth NCERT में दे रखे हैं फ्रीऑन्स, जो ओजोन लेयर को काफी डिप्लीट करते हैं, रेफ्रिजरेंट और एसी वगैरह में से निकलते हैं। और सिक्स्थ दे रखा है बेटा डीडीटी, ठीक है। यहाँ पर एक आध जो सवाल आता है ना वो क्लोरोफॉर्म से आता है, ठीक है। तो मैं क्लोरोफॉर्म के एक दो रिएक्शन बता रही हूँ। एक, अगर हम क्लोरोफॉर्म को बेटा एयर में एक्सपोज करते हैं, है ना, एयर और सनलाइट में अगर ये एक्सपोज हो जाता है, इससे जो सबसे कॉमन क्वेश्चन आता है वो यही आता है। तो यहाँ पर बेटा एक गैस बन जाती है, एक गैस बन जाती है हाईली पॉइजनस, जिसको हम क्या बुलाते हैं, फॉस्जीन। क्या बुलाते हैं, फॉस्जीन, जो कैसी होती है, हाईली टॉक्सिक। तो क्लोरोफॉर्म में अगर कोई क्वेश्चन आता है तो वो ज्यादातर इसी से आता है कि क्लोरोफॉर्म को जब, अ, सनलाइट या एयर में एक्सपोज करा जाता है तो it converts into a highly poisonous gas, highly toxic gas phosgene, जिसकी वजह से हम क्लोरोफॉर्म को डार्क कलर्ड बॉटल्स में स्टोर करते हैं और, अ, डार्क में ही रखते हैं, और बॉटल को बेटा जैसे ही यूज करा तुरंत बंद कर देते हैं ताकि एयर एंटर ना करे, ठीक है। सो, इस वाले पर्टिकुलर पोर्शन के लिए I will just suggest you please read NCERT, क्योंकि बहुत ही, अ, यूजलेस चीजें दे रखी हैं और इससे बहुत ज्यादा सवाल बोर्ड के अंदर एज सच आता भी नहीं है। तो इसके लिए जस्ट I would suggest कि रीड NCERT, इंपॉर्टेंट चीजें, यूजेस वगैरह थोड़ा बहुत जो होगा वो अंडरलाइन कर लेना। बाकी होमवर्क में यही है कि प्लीज रीड NCERT, है ना, solve NCERT exercise of this chapter and keep revising and thank me later, है ना, बोर्ड में thanks कर देना मुझको। सो बेटा प्लीज अच्छे से रिविजन करें, मेहनत करें, है ना, और इस चैप्टर को रिवाइज करें, माइंड मैप वाले नोट्स को रिवाइज करें, खुद के बनाए हुए नोट्स को रिवाइज करो, NCERT पढ़ो, है ना। अगले चैप्टर में मिलेंगे। Thank you so much, bye bye, take care, tata.